और बहुत बंदे अभी भी मेरे को कमेंट करते हैं कि भाई इसको तो फ़र्क ही नहीं पड़ता, इसने एक इंसान मार दिया। अभी भी कमेंट करते हैं कि इसको तो शर्म नहीं है, अब गाड़ी लेके घूम रहा है, जिप्सी मॉडिफाई करा लिया है, वहाँ इसने बंदा मार दिया, अब ये फिर निकला बंदा मारने के लिए। तो म्यूचुअली हमने डिसाइड करा। अभी मेरे को बड़े सारे बंदे बोलते हैं कि भाई इसने उस दोस्त को भी छोड़ दिया, अपनी बीवी को भी छोड़ दिया, ऐसा कर दिया वैसा कर दिया।
हाँ तो भाई स्वागत है हमारी जनता का real talk with RealHit के नए एपिसोड में। <clears throat> और आज हमारे बीच मौजूद हैं एक ट्रैवलर, एक बाइकर, एक व्लॉगर जो कि बहुत मशहूर हैं यूट्यूब पे। दिल्ली से हैं हमारे भाई jatt prabhjot।
अपने लिए मैं भी तालियां मार लेता हूँ ना साथ में।
भाई फाइनली आप आ ही गए भाई, मतलब आपका इंतजार था भाई हमारा, हमारे शो पे ना। हम हम तीनों पर्सनली भी इंतजार कर रहे थे आपका कि भाई आप कब आओगे।
हमारा हमारा बहुत पहले से प्लान बन रहा था, आई थिंक छः सात महीने पहले से, जब आपने शुरू किया था। उसके बाद रहते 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 रह ही गया। मैंने चलो अब तो यार बहुत हो गया, अब तो चल ही लेते हैं। मेरा भी बहुत मन था कि भाइयों से मिलूं जाके, और कुछ ऐसी चीज़ें डिस्कस होती है ना कि जो हम अपने चैनल पे नहीं कर पाते, हाँ। कुछ चीज़ें होती है और यहाँ बातों बातों में निकल जाती है कि हाँ भाई कि फ्लो फ्लो में हाँ। बह गए। हाँ, लेकिन सही है, मैंने सारे एपिसोड देखे हैं, बढ़िया एकदम मज़ेदार।
सबसे बढ़िया कौन सा लगा आपको?
सबसे बड़े भाई सारे ही भाई मेरे को बढ़िया लगे। उसमें ऐसी चीज ऐसी चीज़ें पता लगती है ना मेन कि जो वो बंदे अपने चैनल पर नहीं बताते। अभी यूके का किया था, उसमें कितनी सारी चीज़ें थी, और जिस जिसके भी किया आपने तो उसमें वो वो चीज़ें थी कि हाँ जो वो अपने चैनल पे नहीं बताते और वही लोगों को देखना है।
भाई क्या इसका मतलब ये है जो आप कह रहे हो जो व्लॉगर्स हैं वो अपनी रियल साइड अपने व्लॉग्स में ही नहीं दिखा पा रहे हैं?
ऐसा नहीं है, देखो हर किसी की लाइफ में ना एक ऐसा वो होता है कि क्या कह सकते हैं कि जो वो दिखा नहीं सकते, हर किसी की लाइफ में होता है। ऐसा नहीं व्लॉगर हो, कोई नॉर्मल इंसान भी है, भले ही आप हो, भले ही ये हो, भले ही ये हो, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम वीडियो में चाहकर भी नहीं दिखा सकते। वीडियो क्या, हम चाहकर भी किसी को नहीं बताते कि वो चीज़ हम डिस्कस ही नहीं करना चाहते। वो हर किसी की लाइफ में होता है, और वो व्लॉगर व्लॉगर की लाइफ में तो हो गई, तो वो चाहता है कि वो पार्ट ना ही डिस्कस हो तो ज़्यादा बढ़िया है। क्योंकि आज के टाइम में जितने बंदे वीडियो देख रहे हैं, सौ बंदे वीडियो देख रहे हैं सपोज, तो साठ प्यार करने वाले होंगे, सत्तर होंगे, तीस ऐसे होंगे कि कोई ऐसी बात मिले इसको पे ले, चाहे उस हाँ फैलाना फैलाना तो हम खुद ही बता के फैला रहे हैं, फैलाना अलग चीज़ है, लेकिन भाई साहब वो ऐसा आतंक कर देते हैं ना कि उन चीज़ों से हम डिप्रेशन में जाते हैं।
वो फैलाने में लगे लग जाते हैं कि फैलाओ।
कुछ ऐसी चीज़ें सबकी लाइफ में होती है, डिप्रेशन में जाते हैं। चलो हमने बता दी, फैमिली है समझेगी, आप दोस्त हो आपको बता दी आप समझोगे, लेकिन कोई बंदा ये दोस्त है लेकिन दोस्त की शक्ल में सांप है, मतलब पीछे से सांप है, उसको भाई मज़े चाहिए कि हाँ भाई तुम मज़े दो मेरे को, तो वो मज़े लेने वाले बंदे होते हैं ना, वो काम ख़राब कर देते हैं। फिर उसके ऊपर वीडियो पे वीडियो, हमें ये भी जवाब चाहिए, हमें ये भी, जितना ज़रूरी होता है हम बता देते हैं, लेकिन उनको उनके जवाब के चक्कर में हम और ज़्यादा, फिर वही वीडियो सामने आती है। jatt prabhjot, अभी आप सर्च करोगे ना jatt prabhjot, तो सबसे पहले आएगा jatt prabhjot divorce, jatt prabhjot marriage, jatt prabhjot accident. Normal jatt prabhjot travel तो कुछ आएगा नहीं कि jatt prabhjot ने क्या राइड करी हुई है, कौन सी बाइक है, वो कुछ नहीं आएगा। सबसे पहले नेगेटिव चीज़ ही सर्च करने पर आएगी,
अच्छा भाई ये तो भाई इंडिया की ऑडियंस ही वैसे यही है, उनको ना चाहिए मसाला, उनसे घुसना है बंदे की लाइफ में और जो नेगेटिव पॉइंट है उनको उछालना है, ये तो है ही यार।
मसाला। उनको उछालना, बिल्कुल।
मैं पूछना चाह रहा हूँ आपके साथ लेटली क्या हुआ है अभी?
कुछ नेगेटिव चीज जो आप कह रहे हो।
लेटली नेगेटिव भाई अभी तो जैसे मेरा एक्सीडेंट हुआ तो उसमें भी बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें हुई कि जिस दिन मेरा एक्सीडेंट हुआ था और मानो मैं रोड पे पड़ा हुआ था, वहाँ से जो मेरा हॉस्पिटल था ना वो पाँच घंटे की दूरी पे था और वो पाँच घंटे का रास्ता टोटली ऑफ रोड था और मेरी दोनों टांगें टूटी हुई थी और ऐसा दर्द हो रहा था मेरे को, और मैं अभी तक हॉस्पिटल भी नहीं पहुंचा था, लोगों ने मेरी वीडियो डाल दी थी और मेरे गले में हार है, प्रभजोत मर गया, एक्सीडेंट हो गया, दोनों टांगें टूट गई, किसी ने मेरे को लंगड़ा बना के खड़ा कर दिया। मतलब अभी मैं हॉस्पिटल भी नहीं पहुंचा था कि ये हो रहा, मैं हॉस्पिटल पहुंच गया, इवन मेरे को पेन किलर भी नहीं थी मेरे पास, कुछ भी नहीं मिला था, क्योंकि एक गांव में एक्सीडेंट हुआ था तो वहाँ ना पेन किलर है ना कुछ है, जो मिलेगा हॉस्पिटल जाके मिलेगा।
अच्छा हार भी आ गया कहीं से।
तो बिना पेन किलर के मेरे दोनों पैर की हड्डी टूटी हुई है और सोचो मेरे को ऑफ रोड रास्ते से, जहाँ गाड़ी, और गाड़ी भी वैसी नहीं अच्छी हाई फाई एम्बुलेंस बुलेरो नहीं होती जिसके सस्पेंशन भी ऐसे ही होते हैं, ऐसे ऐसे उछलती हुई जा रही है। और मेरी भाई उस टाइम ऐसा मन में आया था कि आज नहीं बचूंगा, क्योंकि कहीं से ब्लीडिंग नहीं हो रही थी और इंसान के दिमाग में सौ तरह की सोच चलती है उस टाइम पे। तो मेरे दिमाग में चल रहा कि भाई बचूंगा कि नहीं बचूंगा, क्योंकि ब्लीडिंग हो नहीं रही, मेरे को लगा अंदर खून जम जाएगा, मेरे को लग रहा है भाई ये आखिरी टाइम है। मैंने एक वीडियो बनाई मम्मी पापा के लिए कि भैया पता नहीं बचूंगा नहीं बचूंगा, लेकिन बहुत प्यार करता हूँ आपसे, बस यही लास्ट वीडियो, उसके बाद देख लेना। और फिर जब हॉस्पिटल पहुँचा, अगले दिन ऑपरेशन हुआ, दो दिन आईसीयू में था, उसके अगले दिन मेरे हाथ में मोबाइल आया और तब मैंने जब jatt prabhjot सर्च मारा ना, सबसे पहले भाई एक्सीडेंट की वीडियो, और भाई कम से कम नाना करते पाँच सौ वीडियो तीन दिन के अंदर डल चुकी थी। ये सोचो किसी पे हाथ डाला हुआ है, किसी पे कुछ, किसी पे कुछ, तो इतनी ज़्यादा नेगेटिव वाइब्स आई ना कि भाई चल क्या रहा है, ठीक है एक्सीडेंट हो गया। इवन मैंने एक इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी भी डाल दी कि जो भी मैं बताऊंगा ना वही सही है, तो किसी इधर उधर की बात पे विश्वास मत करना। लेकिन तब भी लोग वीडियो वीडियो और उसको देख के ऐसा कि तब मेरी दोनों टांगें हिलती भी नहीं थी, और वो देखकर ऐसा हो रहा था कि भाई क्या लोग बना रहे हैं, मतलब इतनी नेगेटिव वाइब्स, समझ ही नहीं आ रहा था कि हाँ अभी क्योंकि केस भी चल रहा था वहाँ पर, पता ही होगा आपको एक बंदे की डेथ भी हो गई थी, तो वो केस अलग चल रहा है, कोर्ट का चक्कर, पुलिस का चक्कर, पुलिस की कस्टडी, ऊपर से लोग ऐसी वीडियो डाल रहे हैं। तो उस टाइम ऐसा हो गया था भाई कि ये जो फेस है ना लाइफ का, ये सबसे बुरा है।
इससे ज़्यादा बुरा तो क्या ही होगा इंसान का कि वो बेड पे पड़ा है, हिल भी नहीं पा रहा और लोगों को सिर्फ अपने व्यूज़ की पड़ी है। और उस टाइम मेरे दिमाग में आया था, फिर मैंने एक स्टोरी ये भी डालती कि हो सकता है मैं यूट्यूब छोड़ दूंगा, कि मेरे को ऐसा लगा कि भाई हम कर क्या रहे हैं, कि हम जिसको एक प्लेटफॉर्म, एक हम समझते हैं कि हमारी जॉब है जहाँ से हम अर्न कर रहे हैं, लेकिन लोग वहाँ घुसने के लिए किसी की भी ऐसी तैसी कर सकते हैं, जिंदा बंदे को मार सकते हैं, तो और तो क्या ही बचा, इससे ज़्यादा बुरा क्या ही होगा।
ये तो बहुत गलत है भाई कि किसी की मजबूरी का या किसी का कुछ हुआ है और लोग इस तरीके से उस चीज़ का फ़ायदा उठाने की कोशिश।
बिल्कुल, और मैं कभी ये नहीं कहता कि मैं कहता हूँ फ़ायदा उठाओ, मेरे जितने साथ मेरे साथ बंदे ट्रैवल करते हैं सबके चैनल है, मैं कहता हूँ फ़ायदा उठाओ, टाइटल में मेरा नाम डालो, सब कुछ करो, लेकिन पॉजिटिव चीज़ से उठा लो ना।
सही बात।
लेकिन फिर उनको ही पता पॉजिटिव चीज़ डालेंगे कोई देखेगा नहीं। हाँ, तो वो एल्गोरिथम ही ऐसा है यूट्यूब का कि ना चाह कर भी बंदा फंसा हुआ है। फिर मैंने सोचा, फिर मैंने पंद्रह बीस दिन वीडियो नहीं डाली अपने चैनल पे। मेरे दिमाग में आया था कि भैया मुझे करना ही नहीं है, छोड़ ही दूंगा। फिर उसके बाद ध्यान आया कि भाई अभी अपनी नौकरी, मैं पहले जॉब करता था, सॉफ्टवेयर इंजीनियर था मैं, तो अभी चार पाँच साल हो गए छोड़े हुए, चार साल हो गए, मतलब अब दोबारा जॉब करूँगा। उस टाइम पे मेरी अस्सी हज़ार सैलरी थी जब मैंने छोड़ी थी, मतलब फिर बीस तीस से स्टार्ट करूँगा, मिलेगी नहीं मिलेगी, करूँगा क्या, घर के खर्चे, नया घर लिया उसकी ईएमआई चल रही है, बाइक जो ली है उसकी ईएमआई चल रही है, मतलब भाई ऐसा फंस चुके हैं ना, अब ना चाह के भी करना ही पड़ेगा, ऑप्शन ही नहीं है।
लेकिन भाई इस बीच वो जनता भी होगी ना जो आपको प्यार दे रही होगी, और आपने उस जनता के लिए भी सोचा हो कि यार नहीं इनके लिए मैं करूँगा।
हाँ, उसी से ही अपने को मोटिवेशन मिली कि इतने बंदे, आप मानोगे मेरी शॉप पर आ, पापा का जनरल स्टोर है, डिपार्टमेंटल स्टोर, तो वहाँ रोज़ के कम से कम पचास साठ फैमिली आती थी, अच्छी खासी फैमिली, बड़ी बड़ी गाड़ियों में आ रही है, स्कूटर पे आ रही है, बाइकों पे आ रही है, सिर्फ इतना कहने के लिए आप भरोसा रखो आपका बेटा ठीक हो जाएगा। मतलब तब वो चीज़ पापा मेरे को कॉल करके बताते थे, आज इतनी फैमिली आई तेरे को मिलने के लिए, आज ऐसा हुआ। तो वो चीज़ से मेरे को मोटिवेशन मिलती है कि हाँ भाई प्यार करने वाले लोग भी हैं। और फिर जब मैंने वो स्टोरी डाली थी कि हो सकता है मैं यूट्यूब छोड़ दूंगा, भाई मेरी स्टोरी वैसे मेरे 1.4 मिलियन है इंस्टाग्राम पे, मेरी स्टोरी कोई साढ़े पाँच छः लाख बंदा देखता है, इससे ऊपर नहीं जाती। और मेरे को नाना करते चार लाख रिप्लाई आए थे भाई उस स्टोरी स्टोरी पे कि भाई यूट्यूब नहीं छोड़ना। अब सोच लो वो चार लाख जो रिप्लाई हैं वो प्यार करने वाले हैं, जो बाकी एक डेढ़ लाख है वो फिर हेटर्स है। फिर मेरे को लगा चलो ठीक है यार, दिमाग से उनको हटाते हैं, वापसी अपने उस पर आते हैं, शुरू करते हैं।
भाई अगर आप डिटेल में बता पाओ एक एक्सीडेंट हुआ कैसे, थोड़ा सा हमारी ऑडियंस के लिए जो।
हाँ भाई एक्सीडेंट एक्चुअली पूरा डिटेल में नहीं बता पाऊंगा क्योंकि अभी भी जो मेरा केस है वो चल रहा है, शायद मैंने अपनी वीडियो में भी नहीं बताया, वो केस अभी भी चल रहा है और मेरी केस की डेट भी है।
आपने नई बाइक ली थी ना उस टाइम?
हाँ नहीं, मैंने लगा लो मतलब वो वर्ल्ड की फास्टेस्ट बाइक है, मतलब इससे ऊपर कोई बाइक ही नहीं है। ये लास्ट है, इसके ऊपर एंड है, इसके ऊपर तो क्या ही लेगा बंदा। जैसे आपने गाड़ियों में कोई बेंटले शेंटले या रोल्स रॉयस ले ली, तो वैसा बाइकों में ये एच टू है। तो मैंने ली, शौक था भाई। और फिर अपने को ना, मेरे को हमेशा ऐसा होता है कि कुछ अलग करना है, कि जो लोग नहीं करते वो मेरे को करना है, तभी लोग देखेंगे और मेरे को मज़ा भी किक उसी चीज़ में आती है।
सही बात है हाँ।
तो जैसे मैं बाइक लेके माइनस टेम्परेचर में चला गया था अपनी बारह पचास, नेपाल मस्टैंग किसी ने नहीं कर रखा, पूरे इंडिया में दो बंदे हैं या तीन बंदे हैं, उसमें से एक मैं हूँ, मैंने कर रखा है। नेपाल में एक मस्टैंग जगह पड़ती है, माइनस अट्ठाईस माइनस तीस टेम्परेचर होता है। वो टेम्परेचर भी दिक्कत नहीं है, वहाँ जाने के लिए आपके पचहत्तर अस्सी हज़ार रुपये का एक पास लगता है, सिर्फ तीन दिन के लिए वहाँ से आना जाना। तो वो मैंने कर रखा है क्योंकि मेरे को था कि हाँ भाई कुछ अलग करना है। और एच टू का सीन ये था कि नेपाल में पूरे एच टू है ही नहीं, और उनको उन्होंने देखी सामने से तो किसी ने देखी भी नहीं। और मेरे को था कि नेपाल एंटर करूँगा, जगह जगह मीटअप करूँगा ताकि वो बाइक भी देखे, मेरे से ही मिले, इससे क्या अपनी पब्लिसिटी भी होगी। देखो दोनों तरफ फ़ायदे हैं। और दूसरा वहाँ पर भी वो लोग देख पाएंगे कि भाई एच टू क्या चीज़ होती है। तो मेरे को था कि हाँ भाई अपने को भी टाइटल मिलेंगे कि भाई पहली एच टू नेपाल में एंटर हो रही है, ठीक है, हाँ पहली बार लोगों ने नेपाल में एच टू देखी।
हाँ सही बात है।
और अपनी जो यहाँ बाइक है मेरे ख्याल से पैंतालीस पचास लाख की है, वही बाइक सेम वहाँ पर डेढ़ दो करोड़ की है। तो डेढ़ दो करोड़ की वो सोचते भी नहीं खरीदने के लिए कि क्यों नहीं खरीदेगा। तो मेरा मेन मोटो ये था। और फिर एक्सीडेंट का क्या सीन हुआ कि बाइक ली, अब प्लान मेरा पहले ही था वहाँ जाना है। इवन मैं इतनी सारी चीज़ें करके गया था ना, मैंने इतनी सारी राइडें करी हैं, इतनी सेफ्टी मैंने किसी चीज़ किसी बाइक में नहीं ली, ना गाड़ी में। इसमें मैंने टायर चेंज करा दिए, बैटरी का मेरे को डर लग रहा था हल्की वीक है, बैटरी एक्स्ट्रा दूसरी बाइक में लेके गया, साथ में मेरी दूसरी बाइक भी गई थी बी एम डब्ल्यू, उसमें मैंने इतनी सारी चीज़ें टूल वूल अटरम शटरम सब रख लिया था कि भाई दिक्कत नहीं होनी चाहिए रास्ते में। पहली बार मैं सुपर बाइक ऐसे क्रॉस कंट्री लेके जा रहा हूँ। और फिर तीसरे दिन ही निकल गया डिलीवरी के। और सीन क्या हुआ था, जैसे कोई एजिड अंकल थे, मेरी आगे से बारह पचास निकली, उसकी आवाज़ भी थोड़ा लाउड है और ज़्यादा स्पीड नहीं थी हमारी। अभी लोगों ने इतने हौवे बना दिए, जब मैंने वो वीडियो देखी ना, डेढ़ सौ की स्पीड पे ठुक गया, दो सौ की स्पीड पे ठुक गया। भाई मैं बता दूं, अगर डेढ़ सौ या दो सौ पे बंदा ठुक रहा है ना, वो बचेगा नहीं, चाहे जितने मर्जी गियर पहने हो, चाहे दो राइडिंग पैंट पहनी हो, तीन राइडिंग जैकेट पहनी हो, वो नहीं बचेगा, अंदर ही अंदर वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और मेरी स्पीड थी मेरे ख्याल से पचास या साठ, इससे ऊपर नहीं थी। और उस रोड पे भी जहाँ मेरा एक्सीडेंट हुआ वहाँ पर भी स्पीड की लिमिट थी पचास या साठ, साठ से ऊपर अगर होता ना तो मैं नेपाल से वापस नहीं आ पाता। अभी सबको ही पता नेपाल और इंडिया के टर्म्स सही नहीं चल रहे, ठीक है। तो मेरी स्पीड भी उसके अंदर थी और बाय चांस की बात है उस रोड पे कैमरा लगा हुआ था, मेरे पास कैमरा नहीं था, जो मेरा कैमरा था ना वो ऑन नहीं था, लेकिन उस रोड पे कैमरा लगा हुआ था। उसके बेस पे उन्होंने चेक करा कि क्या स्पीड थी, ये कहीं उस पर तो नहीं था। वहाँ के रूल एंड रेगुलेशन बिल्कुल यहाँ के अलग है। तो साठ से ऊपर स्पीड नहीं होनी चाहिए थी मेरी। जो बंदा रोड क्रॉस कर रहा था वो जेब्रा क्रॉसिंग पे नहीं होना चाहिए था, और वो नहीं था, जेब्रा क्रॉसिंग थी नहीं उस रोड पे, काफ़ी आगे जाके थी। तो ये मेरे लिए प्लस पॉइंट था। दूसरा क्या था, जब मेरी ट्वेल्व फिफ्टी निकली ना, वो काफ़ी ह्यूज बाइक है, मतलब जितना ऑटो होता है ना इतना बड़ा तो इंजन ही है उसका, इतना बड़ा फ्रंट है उस बाइक का।
तो वो निकली ना, तो वो अंकल उस बाइक को देखने लग गए रोड के बीच में खड़े होके। तो वो ऐसे पूरा उधर, मतलब जैसे ये बाइक निकली, मैं यहाँ वहाँ वो खड़े हैं, वो पूरा ऐसे रोड के बीच में मिड में खड़े होके वो उस बाइक को देख रहे हैं। उनको ध्यान नहीं गया कि पीछे से दूसरी बाइक भी आ रही है, और मेरी स्पीड धीरे ही थी, तो मेरे को लगा बंदा रुका हुआ है तो मैं उसके आगे से निकल जाऊँगा। तो मैंने जैसे ही उनके आगे से, मतलब ये बंदा खड़ा है, रोड भी इतनी ज़्यादा चौड़ी नहीं थी, लगा लो आधे कमरे जितनी, जितने कमरा है आधा, तो मेरे को लगा उनके आगे से निकल जाऊंगा। जैसे उनके आगे से निकलने लगा वो चल पड़े, और वो चल पड़े और उनको इवन मेरी बाइक भी टच नहीं हुई। ये चीज़ें मैंने आज तक अपनी वीडियो में भी नहीं बताई। तो उनको मेरी बाइक भी टच नहीं हुई थी, उनको मेरा हाथ लगा था, और हाथ लगते ही उनकी एज ज़्यादा थी और वो उसी टाइम ज़मीन पे गिर गए। और मेरा हाथ लगा, मेरा हाथ ये वाला बाइक से छूट गया, मेरा बैलेंस छूट गया और साइड में नाली थी। जैसे ही हाथ छूटा ना, इधर प्रेशर आया, हैंडल इधर को मुड़ा, घुसते में नाली में चला गया। और सोचो आप चालीस पचास की स्पीड ज़्यादा नहीं है, अगर मैं रोड पे गिरता मुझे एक भी खरोच भी ना आती, इवन मेरे को खरोच आई भी नहीं थी। जब वो चालीस पचास की स्पीड चलते चलते एकदम से आगे ऐसे दीवार आ जाएगी ना, वो स्पीड डबल प्रेशर पड़ता है, वो नाली में जाके एकदम से रुकी, मैं प्रेशर से उड़ के गया और सामने था खंबा, और उस खंबे पे मेरी लातें लगी दोनों की दोनों। और अगर वो खंबा ना होता तब भी मुझे कुछ ना होता, वो नाली ना होती तब भी मुझे कुछ ना होता, और वो अंकल ना होते तो फिर दोनों को कुछ ना होता। तो बस ये सीन था। और उसके बाद तो फिर बुरा हाल था। उसके बाद पहले तो मेरे को पाँच मिनट तो सोचने में लग गया क्या हुआ। और ये खंबे वाला सीन तो मेरे को मेरे को अंकल तक याद है कि अंकल मेरे से टकराए, उसके बाद मुझे नहीं याद। उसके बाद फिर जब दो मिनट बाद होश आया तो मैं ज़मीन पे बैठा हुआ था, तो तब भी मुझे पता नहीं था कि क्या हुआ है। मैंने उठने की कोशिश करी और मेरे पैर दोनों ऐसे पड़े हुए थे, ये पैर तो पूरा ऐसे को मुड़ा हुआ था। देखा मैंने, बोला भाई ये तो गया, और कहीं से खून वून नहीं आ रहा था, ऊपर का शरीर मैंने देखा सब सही है। फिर मैंने कोशिश करी उठने की, नहीं उठा। ये टांग हिलाने की कोशिश करी, ये भी नहीं हिली। मेरे को लगा भाई ये गया। फिर मैंने घर पे फ़ोन किया कि भैया ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो गया। उसी टाइम मैंने बोला एक फ़ोन कर देता हूँ, क्योंकि मेरे को पता था वहाँ बंदे ने वीडियो बनानी शुरू कर दी थी।
तो उस टाइम बता दिया था आपने घर पे कि भाई दोनों टांग?
हाँ, मैंने बता दिया था घर पे कि दोनों टांगे ख़त्म हो गई हैं, अब ये नहीं पता कितनी, एक हड्डी भी हो सकती है, दस भी हो सकती है, मुझे नहीं पता, हिल ही नहीं रही हैं। तो उन्होंने
तो लोग आपको मतलब वो वीडियो बना रहे थे, कोई वैसे बचाने या ले जाने एम्बुलेंस वगैरह?
नहीं नहीं थे। एक्चुअली क्या है, वो जो जिस एरिया में मेरा एक्सीडेंट हुआ ना, अभी अपनी वीडियो नेपाल से भी काफ़ी बंदे देख रहे होंगे, नेपाल से मतलब ऐसा है ना, नेपाल वाले अपने को बहुत प्यार करते हैं, क्योंकि ये मेरा पहला टूर नहीं था नेपाल का, ये चौथा टूर था। तभी हम किसी जगह हम बार बार इसलिए जाते हैं ना कि वो बंदे में प्यार करते हैं।
सही बात है।
तो नेपाल वाले अपने को बहुत प्यार करते हैं और उन्होंने पूरा साथ भी दिया। तो वो रोड जहाँ मेरा एक्सीडेंट हुआ ना, उस रोड पे गजूरी है उस रोड का नाम, भूल नहीं सकता मैं लाइफ टाइम। तो उस रोड पे आए दिन हर दूसरे तीसरे दिन एक्सीडेंट होता है, इसलिए वहाँ कैमरे लगे हुए हैं। तो वहाँ जब भी एक्सीडेंट होता है ना, तो वहाँ के, मैंने सुना ही है, वहाँ के बंदे बाइक वाइक फोड़ देते हैं। इवन मेरे से दो तीन दिन पहले एक बस का एक्सीडेंट हुआ था, वो बस को जला दिया था उन्होंने।
तो ऐसा होता है। लेकिन अपने सब्सक्राइबर ही वहाँ खड़े हुए थे, उन्होंने पहचाना ये तो प्रभजोत है, प्रभजोत है। इवन जो पुलिस वाले आए वो भी सब्सक्राइबर थे, उन्होंने वैसे प्रभजोत है, प्रभजोत है, फटाफट से एम्बुलेंस कॉल करा, कुछ भी उल्टा सीधा नहीं हुआ मेरे साथ। एम्बुलेंस कॉल करा, मेरे को उठाया, डाला। लेकिन वो वाला सीन जो था ना, टांगे अब पूरी मुड़ी हुई थी, सीधी हो नहीं रही थी, फट्टे लेकर आए वो दो, मेरी टांगों के नीचे हिप तक यहाँ फट्टे फंसाए, टांगे पूरी सीधी करी, टांगे बांधी, एम्बुलेंस में घुसाया। अब ये चीज़ें तो रिकॉर्ड कईयों ने, किसी ने किसी ने आधी आधी कईयों ने डाली हुई है, मैंने तो रिकॉर्ड करी नहीं कुछ। जब मेरे को एम्बुलेंस में डाला ना तो एम्बुलेंस का दरवाज़ा बंद नहीं हो रहा था, क्योंकि वो फट्टा मेरे पैर से लगा लो लंबा था। अब वो दरवाज़ा बंद नहीं हो रहा, अब दरवाज़ा बंद बिना बंद में तो वो टकराएगा बार बार, लेके जाएंगे तो जाना भी कम से कम हमें सत्तर किलोमीटर था वहाँ से। तो उसके बाद वो गए फिर एक गली के अंदर, जहाँ मेरे को थोड़ा थोड़ा ध्यान है, गली में गए। फिर उन्होंने एक दुकान से, लकड़ी वाली दुकान थी, वहाँ से एक बंदा आया मशीन लेके, और वो मशीन से काट रहा है वो लक्कड़, और वो लक्कड़ काट रहा है, पूरे पैर में वाइब्रेशन हो रही है। अब मैं उसको मना भी नहीं कर सकता, वो है ही ज़रूरी करना। अब वो जब काट रहा है ना, जब लकड़ी काटते हैं ना, धुआं उठता है, और वो धुआं पूरा गाड़ी के अंदर। भाई एक तो पहले ही दर्द, ऊपर से सांस नहीं ली जा रही। अब साथ में जो बंदे बैठे हुए, स्टेन दोस्त, वहीं के दोस्त थे, स्टेन नाम था उसको, मैं उसको बोल रहा हूँ खिड़की खोल, सांस नहीं आ रहा, वो मेरे को हवा कर रहा है, मैं सांस है। फिर दोनों लकड़ी काटी, फिर लेके गए उसके बाद वहाँ तक। लेकिन वही है, जब लेटा हुआ था ना, सबसे ज़्यादा मेरे को ये हो रहा था कि लोग खड़े होकर वीडियो बना रहे हैं। ऐसा नहीं है हेल्प करने वाले भी आते हैं, लेकिन वीडियो बनाने वाले भी आते हैं जिनको कोई मतलब नहीं है कि हाँ भाई फटाफट से कंटेंट है, उनको पता प्रभजोत है, जितना निकल सकता है निकाल लो। तो प्रभजोत गिर गया है, ये है वो है, ख़त्म हो गया, उठ नहीं रहा, ये वो पता नहीं क्या क्या।
भाई अभी की रिपोर्ट दे दो आप अपने फैंस को, अभी क्या चल रहा है, कैसी रिकवरी है?
अभी अपनी भाई रिकवरी एकदम बहुत बढ़िया है। अभी मेरे को जितने बंदे भी देखते हैं ना, तो चार महीने हो गए हमारे एक्सीडेंट को अभी, तो अभी जितने बंदे भी देखते हैं मेरे को ये कहते हैं कि भाई बहुत सही रिकवर हो गया तू, कि टाइम से पहले रिकवर कर लिया। तो ये मैंने नहीं, ये ऊपर वाले की कृपा है, और बाकी जो मेरे फैंस हैं जो मेरे लिए प्रे करते थे। आप मानोगे पूरी पूरी फैमिली है, उन्हें चलिया रख लिया था। हमारे में चलिया होता है, चलिया मतलब चालीस दिन गुरुद्वारे जाना है, तो मेरे लिए चालीस के चालीस दिन उन्होंने चलिया रखा कि गुरुद्वारे जाएंगे रोज़, प्रभजोत के लिए प्रे करके आएंगे। ऐसी ऐसी फैमिली भी थी हमारे लिए, तो उन्होंने प्रे करा तो मैं ठीक हो गया। मेरे को जब मैं हॉस्पिटल में था ना, तो मेरे को लगा था कि शायद मैं कभी चल ही ना पाऊँ, क्योंकि मेरी टांगें हम ऐसी ही रहती थी, ये मुड़ती नहीं थी। और जब नर्स मोड़ने आती थी ना, वो इतने से इतना भी करती थी ना, ओ भाई लगा लो कि उस टाइम जब ज़मीन पे बैठा हुआ था ना, तब इतनी दर्द नहीं होती थी जब वो मोड़ती थी, पूरा ये खिंच जाता था। मैं उसको मना करता रहता था कि भाई मत कर मत कर, अब करना तो है ही है। तो अभी की रिपोर्ट तो ये है कि अभी मैं चल पा रहा हूँ, ये वाली टांग मेरी ओके रिपोर्ट है एकदम बिल्कुल, इससे मैं किसी को भी किक मार सकता हूँ। <laughs> और ये वाली टांग में थोड़ा F F D, F F D means ये प्रॉपर सीधी नहीं होती, एक महीना लगेगा ये भी ठीक हो जाएगी, मतलब प्रॉपर एक महीने बाद मैं हो सकता है दोबारा बाइक चला पाऊँगा। और अभी अपना यही है कि जब बाइक चलाऊँ तो दोबारा मैं वही बाइक चलाऊँ, कि कोई और नहीं, बाइक तो अपने बहुत सारी खड़ी है, लेकिन चलाऊँगा तो शुरुआत करूँगा फिर दोबारा उसी बाइक से करूँगा।
अच्छा।
उससे पहले कोई बाइक अगर डॉक्टर बोल भी देंगे ना चला लो, तब भी मैं नहीं चलाऊँगा, कि जब तक वो ठीक नहीं हो जाती वही चलाऊँगा। और उम्मीद शायद ये भी है कि वही बाइक लेके मैं सेम राइड भी करूँगा नेपाल वाली।
तो भाई इसमें घर वाले कुछ कहेंगे नहीं? मतलब घर वालों ने बोला नहीं कि यार अब बाइक वाइक रहने दे, अब कार ही चला?
<laughs> ऐसा है, मम्मी बहुत डर गई थी उस टाइम पे, तो मम्मी तो अभी भी बोलती हैं कि अब छोड़ दे बाइक, चला थोड़ा थोड़ा चला, जैसे दिल्ली से गुड़गांव आ गया वैसे वैसे चला, कनॉट प्लेस चला गया, लोकल लोकल, लंबी राइड छोड़ दे, गाड़ी पे घूम, क्योंकि तेरे को देखने वाले बहुत है, तो गाड़ी पे घूमेगा बाइक पे घूमेगा, जिसने जो तेरे को प्यार करता है वो देखेगा ही देखेगा। लेकिन अपना वो एक चुल नहीं होती कि हाँ वो शुरुआत से ही बाइकर है, पापा ने, लेकिन पापा कुछ नहीं कहते, आगे जो मन करे कर, चला तू बाइक दोबारा चला, टेंशन ना ले, तू चला जैसा ठीक लगे, लेकिन धीरे चला। अब मैं उनको बताता हूँ कि हाँ धीरे ही। आप सोचो कि भाई लखनऊ, मैंने वीडियो भी डाली हुई है जब नेपाल जा रहा था ना, लखनऊ एक्सप्रेस वे पे मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मेरी आई थिंक हाईएस्ट स्पीड थी 185। हाँ, तो आप सोचो कि हाईवे पे मैं इतनी स्पीड से चला रहा हूँ तब कुछ नहीं हुआ, और जब धीरे चला रहा हूँ, कहते हैं ना जब जो होना है वो लिखी होती है, ठीक है। आप मानोगे कि जब एक्सीडेंट हुआ ना तो उससे 10 किलोमीटर पहले मेरे को तगड़ी भूख लग रही थी, तो मेरे साथ दो दोस्त भी थे, मैंने उनको बोला बाइक रोको, कह रहे 70 किलोमीटर है, वहाँ मीटअप था हमारा 5 बजे का, उसी दिन का 4:30 बजे 4 बजे मेरा एक्सीडेंट हुआ था। तो कह रहा है भाई कि आगे खा लेंगे वहीं पर जाके मीटअप पे ही। मैं बोला नहीं भाई भूख लग रही है, बिना खाए तो नहीं लूँगा मैं, क्योंकि मेरे को पता है ट्रैवल पे खाना पीना ज़रूरी होता है। वहाँ रुका, मछली चावल दबा के खाया, वो वीडियो मैंने डाली नहीं अपने चैनल पे आज तक। तो वहाँ रुका, मछली वछली खाई, उसके बाद निकलने के बाद कह रहे चले, मैंने रुक 15-20 मिनट और बैठेंगे, क्योंकि वो लिखी हुई थी जो चीज़ होना है। 15-20 बैठ के हमने टाइम पास करा, मोबाइल पे गेम वेम खेल रहे हैं, वो इंस्टा की स्टोरियाँ देख रहे हैं। उसके बाद मैं चलो अब चलते हैं, क्योंकि वो इंसान जिसकी टक्कर होनी थी वो उस टाइम तक रोड पे आया ही नहीं था ना, कि जो होना है वो लिखा होता है। कहते हैं ना इंसान को जगह बुलाती है अपनी साइड कि भाई यहाँ तेरे साथ कुछ होना है, तो वो अपने आप खींचती है वो जगह।
खींच के ले जाती है, सही बात कह रहे हो।
और बहुत बंदे अभी भी मेरे को कमेंट करते हैं कि भाई इसको तो फ़र्क ही नहीं पड़ता, इसने एक इंसान मार दिया, इसने ये कर दिया। लेकिन मुझे पता है भाई मेरे को अभी भी दिल से बुरा लगता है और कि मेरे से ये हुआ, जान के हालांकि नहीं करा तब भी बुरा लगता है। और लोग कहते हैं कि आ, मैंने ना एक व्हील चेयर दी थी आ, मेरे मीटअप पे ना, जब एस टू की डिलीवरी ली थी, एक बंदा आया था चल नहीं पाता था, तो मैंने उसको, हाँ उसको मैंने एक व्हील चेयर दी थी कि चल भाई तेरे लिए मेरी तरफ से व्हील चेयर। तो लोग मेरे को भी कमेंट करते हैं कि एक अनजान बंदे को तू व्हील चेयर दे रहा है, एक बंदा तूने मार दिया, तूने कुछ भी नहीं करा उसकी फैमिली के। लेकिन मेरे को पता है कि मैंने, मेरे को ना दिखावे की आदत नहीं है भाई कि मैं अगर किसी के लिए कुछ कर रहा हूँ ना, ज़रूरी नहीं उसकी वीडियो डालूँ, क्योंकि वो चीज़ मेरे को नहीं दिखानी। कहते हैं ना तुम किसी के लिए कुछ कर रहे हो तो तुम्हारे सीधे उल्टे हाथ से कर रहे हो तो सीधे हाथ को भी पता नहीं होना चाहिए। तो मैंने उसकी फैमिली के लिए बहुत किया है, ऐसा नहीं नहीं किया, बहुत किया, आगे भी जरूरत पड़ेगी आगे भी करता रहूँगा, लेकिन वो चीज़ें मैंने वीडियो में नहीं दिखाई। क्यों दिखाऊं? इवन आप उनके घर चले जाओ, आपको किसी को नहीं विश्वास, उनके घर जाओ, पूछो उसकी फैमिली से कि प्रभजोत ने किया नहीं किया, अगर वो मना करे ना तो वो वीडियो मेरे को भेजो, क्योंकि मुझे पता है। और लोग मेरे को अभी भी कर, तूने कुछ नहीं करा, तूने बंदा मार दिया, तेरे को शर्म नहीं है, तू अपनी लाइफ ईजिली जी रहा है, तू ये कर रहा है, वही नेगेटिव चीज़ें अभी भी चल रही है मेरे साथ। अभी भी कमेंट करते हैं कि इसको तो शर्म नहीं है, अब गाड़ी लेके घूम रहा है, जिप्सी मॉडिफाई करा लिया है, वहाँ इसने बंदा मार दिया, अब ये फिर निकला बंदा मारने के लिए। अभी भी ऐसा कमेंट भी कर देते हैं कि अब फिर गाड़ी लेके निकला, अब एक और बंदा मार के आएगा। अरे भाई गलती हो गई, उसकी भरपाई करी और अच्छे से करी है। आज भी दुख है, हमेशा लाइफ टाइम रहेगा उस चीज़ का दुख, लेकिन जान के थोड़ी करा है। चार बारी चार बारी नेपाल गया हूँ, पहले उड़ाना होता पहले उड़ा देता भाई, किसी को जान के उड़ाना होता तो।
सही बात है भाई, जान
नहीं नहीं, ये तो बोलने वाली बात ही नहीं पाजी, आप ये बोल ही क्यों रहे हो?
हाँ तो मैं वही तो कह रहा हूँ कि लोग कहते हैं कि नहीं भाई इसने जान के वहाँ पर उड़ा दिया बंदा।
भाई जितने मुंह है उतनी बातें हैं और आप सबको मत।
हाँ जवाब नहीं दे सकते, लेकिन कई बार होता है ना आप ध्यान नहीं भी देना चाहते उन चीज़ों के बारे में, लेकिन वो हाँ वो भाई वो तुम्हें अगर तुम उनके कमेंट नहीं पढ़ रहे, इंस्टाग्राम पे मैसेज करेंगे, वो नहीं पढ़ रहे भाई मेल डाल देते हैं, ये चीज़ लिख के मेल डाल देते हैं कि तू गाली वाली, तू हरामी कहीं का, तूने भाई वहाँ बंदा उड़ा दिया, तू आराम से जिप्सी लेके घूम रहा है, ये है वो है, तुझे शर्म आनी चाहिए, उसकी फैमिली के लिए तूने क्या किया, उसकी फैमिली पे क्या बीत रही होगी।
लेकिन वो टॉर्चर इस लेवल पे करते हैं फिर वो आ जाती है नज़रों में वो।
भाई मुझे पता है, मैं उसकी फैमिली से ही मिला हूँ। अब हर चीज़ हम जरूर थोड़ा ना, हर चीज़ हमारा कंटेंट नहीं है ना, तो हर चीज़ थोड़ी वीडियो में डालते। इवन उसकी फैमिली मेरे से हॉस्पिटल में मिलने आई थी, ठीक है। फिर जब मैं केस पे केस के लिए गया, उसकी फैमिली मेरे से पूरी वहाँ मिली। उन्होंने मेरे को, अब उनके मुंह के वर्ड्स हैं, अपनी वीडियो में भी मैंने ये नहीं बताया कि हमारे साथ तो चलो जो हो गया वो हो गया, आपने हमारी हेल्प करी, अभी हम भगवान से आपके लिए प्रे करते हैं कि आप जल्दी ठीक हो जाए। उसकी फैमिली मेरे लिए ये कह रही है, लेकिन बाकी लोगों को है भैया इसको तो पेल दो, तो ये सीन हो जाता है।
नहीं नहीं भाई आ, हमारी मैं खुद जनता से ये बोलना चाहता हूँ कि ऐसे मत करो, इतने हमारे प्यारे भाई हैं, शानदार क्रिएटर हैं और बहुत ठेस पहुंचती है यार ये सब तुम लिखते हो और भाई को ऐसे ऐसे गंदे गंदे कमेंट्स करते हो, तो जेन्युइनली एज अ क्रिएटर मैं फील कर पा रहा हूँ कि अगर ऐसा कुछ आ रहा है ना कि तूने बंदा मार दिया, तू गाड़ी घुमा रहा है, ये भाई यही रीजन है कि जनता की वजह से एक क्रिएटर डिप्रेशन में चला जाता है, मेंटली इल हो जाता है, वीक, तो बहुत चीज़ें हैं।
भाई बहुत बहुत सारे क्रिएटर आपको ही पता होंगे, इस चक्कर में उन्होंने यूट्यूब छोड़ दिया डिप्रेशन के चक्कर में। काफ़ी इंडिया के भी हैं, काफ़ी बाहर के भी हैं कि ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं, वीडियो बनानी बंद कर देते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो ये इन्हीं चीज़ों की वजह से होता है, लेकिन जनता समझती नहीं। चक्कर क्या होता है, कोई बंदा ऊपर चढ़ रहा होता है ना तो हजम नहीं होता कई बंदों से, वो कहता है ये कैसे चढ़ रहा है, पेलो इसको। तो बस वही वाला हाल होता है, वो पेलने के चक्कर में ऐसा पेल देता है, सामने वाला बंदा वाला डिप्रेशन में चला जाए, मर जाए, उनको कोई फ़र्क।
और भाई पता है आपको भेजने वालों को ना भेजने के बाद याद भी नहीं रहता हमने किसको क्या भेजा है।
हाँ ये भाई ऐसी भी एक स्टोरी मैं बताता हूँ।
वो मजे मजे में ऐसे ही भेज देते हैं कि क्या पता रिप्लाई आ जाए, क्या पता, मतलब
कुछ गंदा लिखेंगे तो देखेगा ही।
कुछ ऐसा भेजो उन्हें रिप्लाई करो ना तो वो कहते हैं भाई बस इसीलिए तो मैसेज कर रहा था, आप एक बार रिप्लाई कर दो।
हाँ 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 ऐस अभी ना मैंने एक फ़ोटो डाली थी कल परसों, ठीक है, कि गाना शूट हो रहा है मेरा, उस पर एक लड़की ने लिखा हुआ था शेम ऑन यू.
ठीक है भाई, तो मैंने, मेरी आदत है कि जो लिखता है ना, या तो मैं उसको ब्लॉक कर देता हूँ कि हाँ भाई आगे भी ऐसे कमेंट करता रहेगा। पहले उसकी आईडी खोल के देखता हूँ, उसके मैसेजेस में जाता हूँ कि कभी मैसेज कराओ। उसके मैसेजेस में गया, लड़की ने लिखा हुआ था कि भाई आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, ये है, एक बारी मिलना चाहती हूँ, फलाना ढिमकाना, ठीक है। बड़े सारे मैसेजेस थे और अब सबके तो पढ़ नहीं सकते, तो बड़े सारे मैसेजेस थे और मेरा रिप्लाई नहीं गया ना। नीचे उसमें गंदा कुछ नहीं था, लेकिन मेरे कमेंट सेक्शन में आके लिख रही शेम ऑन you, बस इतना ही लिखा हुआ था। तो वही बंदे हैं कि हाँ प्यार कर रहे हैं, अगर हम रिप्लाई नहीं कर पा रहे तो चल तेरी। एक बार पहले भी ऐसा हुआ था, एक बंदा मेरे को गालियाँ लिख रहा कमेंट्स में, उसकी आईडी खोली, मैसेज खोले, भैया आपसे मिलना चाहता हूँ, ये है, आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, आपकी शॉप पर भी गया, ये गया, वो गया। कम से कम छः महीने हो गए थे उसको मैसेज करते करते, क्योंकि रिक्वेस्ट इतनी सारी आती भाई, कहाँ जिसकी आती है ऊपर होती रहती है, वो नीचे जाती रहती है पुरानी वाली। तो फिर उसने नीचे गालियाँ देनी शुरू कर दी, तेरी माँ की, तेरी बहन की, रिप्लाई नहीं करेगा तू साले, ये है, तेरी ये औकात हो गई। अरे भैया हमें पता भी तो, कोई मैसेज कर रहा है हमें ऐसे, और पता भी है तो कितने मैसेज पढ़ लेंगे।
अच्छा प्रभजोत भाई, कि जो डेली व्लॉगर्स अभी आ रहे हैं या फिर जो डेली व्लॉगर्स हैं जो रेगुलर कंटेंट बना रहे हैं, उनके लिए कितना ज़रूरी है व्लॉग में एक्सपेंसिव चीज़ें दिखाना, be it a bike, car, ये खुद की नीड के लिए कर रहे हैं, व्यूज़ के लिए कर रहे हैं या क्या है आपके हिसाब से, मैं ये जानना चाहता हूँ।
देखो कुछ बंदे हैं व्यूज़ के लिए भी कर रहे हैं, कि जैसे अभी नए नए यूट्यूबर्स आ रहे हैं तो उनको लगता है कि भाई अगर इनकी वीडियो एच टू लेके उठ रही है या गाड़ियाँ लेके उठ रही हैं तो हम भी यही करते हैं। तो उन्होंने पैसे उधार उधूर लेके महंगी बाइक ले ली, अब चैनल नहीं चला, वो उधार भी ले लिए, अब चैनल भी नहीं चला, वो ऐसे डिप्रेशन में चल जाते हैं। वो मेरे को मेल डालते कि भाई मरने वाली हालत हो रही है, मेरे को बीस हज़ार दे दो। ऐसी मेल मेरे को दिन की सौ आती हैं। आप मेरी मेल देखना, सौ मेल यही होती है, भाई मेरे को पचास हज़ार चाहिए, मैं डिप्रेशन में जा रहा हूँ, मैंने उधार ले लिए, मेरा चैनल नहीं चल रहा, मैं मर जाऊँगा, मेरी मदद करो, मेरा आखिरी मेल आपको कर रहा हूँ, इसके बाद मर जाऊँगा तो आप जिम्मेदार होगे। तो ऐसे ऐसे ऐसी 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 मेलें करते हैं। तो ऐसा नहीं है भाई, अब मेरे पास नहीं थी बाइकें वाइकें, तो मेरे को शौक था, तब भी तो हमने चैनल चलाया ना अपना, चैनल चला, उसके बाद हमने कमाया, ठीक है, जनता से ही कमाया, यूट्यूब से ही कमाया, और अब अपने शौक पूरे कर रहे हैं। और जो कर रहे हैं, पहले हमारे पास, मेरे पास एफ जी बाइक होती थी, पापा का एन वी स्कूटर होता था, तब मैं उस पर व्लॉग बनाता था, एन वी पे व्हीली मार के दिखा दी, कुछ कर दिया, एफ जी में कोई पीछे डिस्क लगवा दी, डिस्क प्लेट नहीं आती पीछे, उस पर बनाते थे। आज हमारे पास एच टू है तो हम एच टू पे बना रहे हैं। लेकिन देखने वाले को, जो नया देखने वाला आता है, जैसे कोई अपने को आज से देखना शुरू करा, उसने देखा भाई ये तो एच टू पे वीडियो बना रहा है, डेढ़ मिलियन व्यूज़, अपने को भी एच टू चाहिए। लेकिन पुरानी वीडियो तो खोल के देखो भाई, एन वी स्कूटर चलाते थे हम, साइकिल चलाते थे, ठीक है। मैं अपनी फैमिली के साथ ना भाई पच्चीस साल तक दो ही कमरों में रहा हूँ। आगे शॉप होती थी हमारी, पीछे दो कमरे होते थे, एक में दादी रहती थी, दादी आ, की हाफ बॉडी पैरालाइज थी, बिल्कुल भी चल नहीं पाती थी, और पीछे वाले कमरे में जो लास्ट रूम होता था उसमें पापा, मम्मी, मैं, मेरी बहन एक ही बेड पे सोते थे।
ठीक है, उसी कमरे में एसी होता था, दादी कमरे में एसी नहीं होता था। तो मैं दादी के साथ सोता था, रात को कुछ ज़रूरत ना पड़े। और मेरे को इतनी गर्मी लगती थी, दादी को ठंड लगती थी, मेरे को गर्मी लगती थी, तो पूरी रात मैं ना सो नहीं पाता था कि बीच में एक घंटे के लिए नींद आई खुल गई। और मेरी मम्मी उठती थी पाँच बजे पाठ वगैरह करने के लिए, तो मैं वेट कर रहा था कब पाँच बजे मम्मी उठ के यहाँ पर आए और मैं उठ के उस रूम में जाऊँ ताकि मेरे को दो तीन घंटे के लिए अच्छी नींद आ जाए। तो हमने वो वाला टाइम भी देखा है, लेकिन तब हम यूट्यूब पे नहीं थे, तो लोगों को क्या पता कि हाँ ऐसा भी टाइम था इनका। तो सारा टाइम होता है। अभी देखने में ये लगता है कि भाई बड़ी बाइकें दिखा रहा है, तो हमें ऐसा ज़रूरी नहीं है भाई, आपके पास जो चीज़ है ना आप वो दिखाओ, आप साइकिल दिखाओ। अभी गांव में मैंने एक चैनल देख रहा था, नाम मेरे को ध्यान नहीं है, कल ही देखा मैंने, तो उसमें एक फार्मर है, वो वीडियो डालता है कि कैसे बारिश हो गई, अब मैं कैसे बचाऊँ इसको, कैसे उगा रहा हूँ, कितनी मेहनत कर रहा हूँ, मेहनत करके मुझे क्या मिलता है। भाई एक एक वीडियो पे दस दस मिलियन व्यूज़ है। उसके पास तो नहीं है महंगी बाइक ना महंगी गाड़ी, वो जो कर रहा है वो दिखा रहा है। तो कहने का मतलब है आप कुछ भी कर रहे हो ना, आपकी जनता को पसंद आना चाहिए। अगर जनता को पसंद आ रहा है तो आप आगे बढ़ते रहोगे, जनता को मज़ा नहीं आ रहा फिर तो आप महंगी बाइक क्या एरोप्लेन खरीद के घर ले रख लो, तब भी नहीं चलोगे।
एक महीने बाद उससे बोर हो जाएंगे लोग, किसी ना किसी से बोर तो होंगे ही।
हाँ, उनको आपको एक एक वो है, ये हम क्या है ना, हम सीरियल बना रहे हैं। जो रेगुलर व्लॉगर है ना, रेगुलर मीन्स डेली व्लॉगर, वो एक सीरियल है लोगों की तरह, कहानी घर घर की, क्योंकि साथ भी कई बहुत है, डेली आता है, आज क्या होना है कल क्या होना है, तो वो सीरियल है, उनको एंटरटेन करते रहो और उनको तुमसे प्यार हो जाए कि हाँ भैया मज़ा आ रहा है।
भाई enough of serious and negative things, मुझे थोड़ी मज़ेदार, क्योंकि आप एक ट्रैवलर हो तो मुझे थोड़ी अपनी ट्रैवल के मज़ेदार किस्से बताओ। आपको सबसे बेस्ट जगह, सबसे बेस्ट एडवेंचर जो याद हो कि भाई thank God मैं एक व्लॉगर हूँ, मैं यहाँ आ पाया, ऐसा कोई किस्सा बताओ।
भाई ऐसे भाई बहुत सारे किस्से हैं। एक बार ही हम गए थे, एडवेंचर भी है उसमें, थोड़ा हंसी मजाक भी है, और थोड़ा मेरे को वैसा भी हुआ था कि यार ये चीज़ हम करने गए थे कर नहीं पाए। तो एक बार हम गए थे सा, साच पास एक जगह है, तो हाई चंबा से ऊपर पड़ती है, वहाँ गए और तीन बाइक करते हम। मैं था एक, मेरे पास थी Z eight hundred super bike थी, एक जी थाउजेंड थी, जी थाउजेंड निंजा थाउजेंड वो भी सुपर बाइक है, और एक कावासाकी सिक्स फिफ्टी थी, वो भी सुपर बाइक है। तो तीन बाइकें गई, एक जो बंदा हमारे साथ गया ना उसकी पहली राइड थी लॉन्ग, उसको सीधा मैं ले गया ऐसी जगह पे जो वर्ल्ड की डेंजरस रोड मानी जाती है। साच पास क्रॉस करके ना किलाड़ किश्तवाड़ आता है, अगर आप सर्च करोगे ना गूगल पे वर्ल्ड डेंजरस रोड, तो वो किलाड़ किश्तवाड़ वाली रोड ही आती है, वर्ल्ड की, इंडिया की नहीं वर्ल्ड की। इतनी सी रोड है और कहीं पर भी बह जाती है, गाड़ी वाड़ी तो चलती नहीं वहाँ पर। तो हम उसको मैं वहाँ ले गए, मतलब भाई बहुत बढ़िया जगह है, मज़ा आएगा, ये है वो है, भाई चल पड़ा। थोड़ा आगे तक गए भाई, ऑफ रोड ऑफ रोड, बारिश चालू हो गई, स्नोफॉल चालू हो गई, टेंट लगाए भाई। रात को मेरे को बैठ के कह रहा है पाजी कहाँ ले आई ये? <laughs> तो मैंने बोला भाई यही तो एडवेंचर है। कह रहा है बता तो देते ऐसा है। मैंने बोला तेरे को दो तीन वीडियो भेजी तो थी। कह रहा लेकिन उसमें ये तो दिखाया ही नहीं था। <laughs> तो बोला कोई दिक्कत नहीं है, कल साच पास से हम कोई तीस किलोमीटर पहले ही थे, कल हमने वो क्रॉस करना था वो पॉइंट, बोला कल क्रॉस करेंगे देखेंगे। ठीक है भाई, ये हर्ष ने बोला था मेरे को।
और एक अपने अशोक पाजी थे साथ में। तो फिर कल दोबारा बाइक स्टार्ट करी, फिर आगे निकले और आगे भाई इतनी इतनी बर्फ़, मतलब लगा लो हमारे घुटने जितनी रोड के ऊपर, और तीनों सुपर बाइक, एडवेंचर बाइक हो ना वो निकल भी जाती हैं। सुपर बाइक में दिक्कत आती है क्योंकि टायर वो वाले नहीं होते, टायर ऐसे बर्फ़ में ऐसे घूमते हैं।
तो फिसल रही होगी बाइक।
अरे भाई इतना ज़्यादा फिसल रही थी ना, तो मेरी भी एक दो बार बाइक गिरी, हर्ष से भी गिरी, अशोक पाजी की एक दो बार बाइक गिरी ना, उन्होंने भाई सीधा मेरे को बोला, कह रहा इधर आ, कह रहा मैं नहीं जाऊँगा अब आगे। मैंने क्या हो गया? कह रहा भाई मेरे घर में है बीवी बच्चे, तो मैं रिस्क नहीं लूँगा, मैं नहीं जाऊँगा आगे। मैंने बोला पाजी ये रहा, लगा लो वहाँ से तीन सौ चार सौ मीटर है, आधा किलोमीटर ही था आस पास, मतलब वहाँ तक होके चलो आगे नहीं जाते, वहाँ से होके वापसी आ जाए। कह रहा भाई नहीं लूँगा। मैंने बोला अच्छा, मैं चलो ठीक है पैदल पैदल आ जाओ, मैं अपनी बाइक खड़ी करके फिर आधा किलोमीटर पैदल आता हूँ, फिर आपकी बाइक भी ले जाऊँगा, एक फोटो तो खींच लेंगे भाई, ये चीज़ हमने अचीव करी है, ऐसे मौसम में कोई भी नहीं आया यहाँ पर, तो वो एक अचीवमेंट थी भाई। बड़ी मुश्किल से उनको मनाया, मैंने चलो मैं आगे देख कर आता हूँ, आप यहीं रुको। मैं आगे आधा किलोमीटर गया, मैंने देखा हाँ भाई बाइक आ रही है, थोड़ी फिसलती हुई आ रही है, संभाल लेंगे। फिर मैं आधा किलोमीटर पैदल आया, फिर मैं उनकी बाइक लेके गया, वो पैदल पैदल आए, वहाँ खड़े होकर फोटो क्लिक कराई। फिर मैंने उनको मनाया, मैं पाजी आगे भी चलते हैं। कह रहे भाई नहीं जाऊँगा। मैंने यार पाजी मैं आगे तक देख कर आऊँ, आधा किलोमीटर और बर्फ है, उसके बाद प्लेन रोड है मक्खन की तरह। कह रहे नहीं जाऊंगा। मैंने भाई एक बारी प्लीज़ भाई के लिए। कह रहे चलो ठीक है। आगे गए, थोड़ा सा आगे गए, उनकी बाइक फिसली, वो इधर को गिरे, भाई खड़े उन्होंने मार लिया यू टर्न। कह रहा मैं जा रहा हूँ वापस, <laughs> तेरे को जाना तो तू जा, मैं जा रहा हूँ वापस।
अब अगर आपने उनको मना लिया तो मैं आपको मान जाऊंगा भाई, अब भी अब नहीं माने
नहीं भाई अब नहीं, अब अब वो हो ही नहीं पाया। अब मैंने उनको बोला पाजी देख लो यार, कह रहे कह रहे मतलब ही नहीं है भाई ऐसा रिस्क। और वो रोड भी भाई इतनी सी रोड है, वो तो इधर को गिरे थे, अगर इधर को गिरते मिलता ही ना हमें। और लगा लो हमारे वहाँ पहुँचते स्नोफॉल चालू और बादल ऐसे कि लगा लो आप नजर नहीं आ रहे मेरे को, इतनी इतनी इतने बादल कि हम बस टायर चल रहे हैं, हमें इतना पता है कि इतनी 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 आगे जगह, और उसमें वो गिर गए।
अच्छा। अच्छा।
उन्होंने कसम खा ली भाई मैं जा रहा हूँ वापसी, मौसम भी खराब हो रहा है, अब नीचे मुझे नहीं पता क्या है क्या नहीं। उन्होंने मारा यू टर्न। अब मैं सोच रहा हूँ क्या करूँ क्या करूँ, अब छोड़ के भी नहीं जा सकते। फिर वो बकचोदी हो जाती कि भाई दोस्त को छोड़ दिया अकेला अपना एडवेंचर करने के लिए, मैंने मारो यू टर्न, यू टर्न मारा भाई साहब, फिर उनके साथ वापसी नीचे उतर गए। फिर बाय चांस मैंने वीडियो बोल दिया, मैंने यार ये सीन अशोक पाजी की वजह से कैंसिल हो गया, इन्होंने हिम्मत नहीं दिखाई, वो थोड़ा होता नहीं जोश जोश में। मतलब मैं तो अगले दिन भाई वीडियो में कमेंट, अरे अशोक पाजी आपको जाना चाहिए था, ये है वो, उनका फोन मेरे को, अबे पागल है क्या, वीडियो में क्या बोल दिया तूने। और मैंने बोला पाजी मैंने तो मजाक किया था। फिर अगले मतलब भाई जो डिसीजन था हम तीनों का मिलके ही था, ये होता ना कि वो चले गए और मैं आगे चला गया तो वो ऐसा होता, तीनों ने मिलकर डिसीजन लिया कि चलो वापसी चलते हैं, इसलिए हम वापसी आ गए। तो वो टूर ऐसा था कि खतरनाक वाला भी था और हंसी भी आ रही थी।
ये वैसे खतरनाक ही है ज्यादातर तो, क्योंकि एकदम एक्सट्रीम एक्सट्रीम उस उसमें गया वेदर कंडीशन में वहां
उस पे आपको हंसी कैसे आ रही है?
भाई, ये चीज दिखाता है कि आप बहुत डेयरिंग हो भाई, हम हम आम आदमी नहीं कर पाएंगे ये चीजें।
पे।
भाई मेरे को ना एक्चुअली आदत है, मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि मैं जंगली सा हूँ कि मेरे को जंगल में भी छोड़ दो तब भी मैं रह लूँगा। और मैं माइनस अट्ठाईस अट्ठाईस तीस तीस में भी रहा हूँ। और मैं अभी यहाँ गया था स्पीति, वहाँ पर माइनस अट्ठाईस टेम्परेचर था और सिर्फ कल ही हमारी जिप्सी घूम रही थी, यही वाली जिप्सी लेके गए थे, पिछले साल की बात है। तो सिर्फ हमारी जिप्सी घूम रही थी और वहाँ होम स्टे होते हैं, होटल नहीं होते। और जहाँ घरों में हम रुक रहे थे ना, टैंकी में उन्होंने पानी रखा था, पानी जमा हुआ, पेस्ट जमी हुई, सब कुछ जमा हुआ। और हमें प्रॉपर बताया था रात को सुसु करोगे ना टैंकी मत चला देना, कि टैंकी चलाई वो पानी उसके अंदर होगा नहीं, जो निकलेगा वो ऊपर ही जम जाएगा, सुसु ऊपर ही बैठ जाएगा, बदबू बदबू हो जाएगा। तो सुसु करके आ जाओ, पोटी है रात को तो करना ही मत, और बाय चांस तेज आई कर दो, पानी तब भी मत गिराना, वैसे ही आ जाना बाहर। तो बड़ी सारी चीज़ें, तो मैं ऐसे टेम्परेचर में रहा हूँ। और अभी वो एक वो इसने क्या नाम है, फुकरे ने गेम भी करी थी एक, जिसमें मैंने दस लाख रुपए जीते थे। हाँ, तो उसमें पहला पार्ट ही वही था कि वो पानी में बैठना है जिसमें माइनस वो है, तो उसमें अपना यूके भी था और भी बड़े सारे बंदे थे। तो धीरे धीरे करके सब उठते गए, लक्ष्य भी था, मैं बैठा हूँ भाई आराम से। तो लास्ट में आई थिंक मैक्सटन था, वो अटका हुआ मेरे साथ, कह रहा भाई मैं तो नहीं उठूंगा भले ही मर जाऊँ। तो अब मेरे को ठंड तो लग रही थी, अब मैंने क्या भाई ब्लफ किया कि मैं ठीक है भाई नहीं लग रही ठंड तेरे को नहीं लग रही, बैठा रहा, मैं मेरे को दिक्कत नहीं है, मेरे को पाँच घंटे बैठना तब भी बैठ जाऊंगा। वहाँ से वो ठंड सर पे ठंडा ठंडा पानी डाल रहा, अब उसकी भाई हालत ख़राब, वो मेरी शक्ल देखे अंदर से मेरे को भी ठंड लग रही, लेकिन तुम्हारा भाई ऐसे स्माइल। अब वो देख रहा है भाई इसको तो ठंडी नहीं लग रही, अब लग तो बहुत रही है भाई। वो ऐसा टेम्परेचर कर दिया था, बर्फ़ की सिलियाँ ही सिलियाँ, ठंडी कोल्ड ड्रिंक पिला दी, ठंडा पानी पिला दिया, उसके बाद सर पे पानी डाल रहे हैं बर्फ़ वाला, और मैं ऐसे बैठा हूँ। वो मैक्सन वो ऐसे ऐसे काँप रहा है, उसका कांपना सामने, मैं काँप नहीं रहा था, उसका कांपना साफ दिख रहा था। मैंने भाई मिर्गी विर्गी कुछ हो जाएगा तो लाइफ के साथ मत रिस्क ले। कह रहा ठीक है भाई हार मानी। मैंने ला हाँ, उसके बाद मैंने कांपना शुरू करा, मैंने लाओ भाई तो लिया वो लिया। तो ऐसा है कि अपना जंग, जंगली से है तो पता ही नहीं लगता।
भाई तो बहुत सही चीज़ है यार, मतलब बढ़िया चीज़ है। और
और आपकी फेवरेट जगह कौन सी है पाजी,
जगह तो भाई वैसे बताऊँ बहुत सारी हैं फेवरेट।
जहां आप कितनी बार भी चले जाओ मज़ा ही आता है?
भाई अपना तो स्पीति फेवरेट है, क्योंकि वो वहाँ के जैसे पहाड़ है ना कहीं नहीं दिखते, पहाड़ बिल्कुल बंजर है, बंजर मतलब कोई घास वास नहीं है, टेढ़े मेढ़े गुफाएं बनी हुई हैं और गाड़ियाँ भी कम दिखती है। और वैसे मेरे को कश्मीर भी अच्छा लगता है। और अगर इंटरनेशनल की बात करें जहाँ मैं बाइक लेके जा सकता हूँ, फिर नेपाल। नेपाल में घूमने के लिए भाई इतनी जगह है ना, नेपाल में बताया ना मैंने, हमने मस्टैंग वैली किया था, तो मस्टैंग वैली सिर्फ दो तीन बंदे हैं जिन्होंने किया है। उसमें क्या था ना, उसमें एक ये भी था कि जैसे जो पास बन रहा है गवर्नमेंट से वो तो है ही है महंगा, साथ में आपको एक गाइड भी लेके जाना है, और वो गाइड का खर्चा भी आपका है, पर डे उसको दो हज़ार रुपये देने हैं, वो तो उसके हैं, और उसका रहना खाना पीना उसकी दारू वारू जो भी करता है वो भी तुम्हारा ही है। तो वो गाइड हम लेके गए थे, वो मेरे दोस्त के पीछे बैठा हुआ था, और ये सीन भी अपने वीडियो में नहीं डाला था, मेरी वीडियो में है ही नहीं। तो वो गाइड उसने बाइक से गिरा दिया, उस गाइड की इंश्योरेंस भी करानी पड़ती है तुम्हें ही।
अच्छा।
तो वो गाइड मेरे से रेस लगा रहा था ऑफ रोड पे, अब मेरे पास थी बारह पचास, उसके पास दूसरी बाइक थी। वो बाय चांस उसका टायर फिसला, गिरा धीरे ही, लेकिन वो गाइड बिल्कुल कोने में आ गया। ये वीडियो रिकॉर्ड हुई थी, लेकिन उसने मेरे को बोला भाई मत डालियो प्लीज़ भाई, पूरे नेपाल में ऐसा ऐसा हो जाएगा, तो हमने डाली नहीं। तो गाइड गिरा, अब वो गाइड भाई दो मिनट तक तो उठा नहीं, ऐसे लेटा हुआ। मैं बोला भाई पेल दिया क्या गाइड?
हाँ।
अब वो जो दूसरा मेरा दोस्त था वो भी लंगड़ी टांग ऐसे ऐसे कर रहा। मैं तू तो ठीक है, कह रहा हाँ भाई मैं तो ठीक हूँ। फिर गाइड उठा, कह रहा भाई इसके पीछे नहीं बैठूंगा अब मैं, अब मेरे पीछे सामान बंधा हुआ।
हाँ।
और हम ऐसे टेम्परेचर भी वहाँ पर था कोई माइनस बारह माइनस तेरह, दूर तक कोई भी नहीं। कह रहा इसके पीछे तो नहीं बैठूंगा। तो मैं बोला भाई अब क्या करें? कह रहा तो तू भी ठा, मैं इतना सामान तेरी बाइक पे बंधेगा नहीं, तो मैं थोड़ा आगे तक लेके चलो। वो बाय चांस की बात है, हमें एक दो ग्रुप, एक ग्रुप और दिख गया था वहाँ का लोकल। लोकल के लिए वहाँ पर पैसे नहीं है वहाँ जाने के लिए, सिर्फ जो बाहर के कंट्री से बंदा आ रहा है ना, इंडियन हो कहीं का भी हो, उसके लिए वो सत्तर अस्सी हज़ार रुपये, लोकल के लिए फ्री है। तो लोकल तीन चार बाइकों का ग्रुप जा रहा था, तो पल्सर वल्सर भी थी, उनसे वो सब्सक्राइबर निकले, अरे पाजी मतलब भाई रिक्वेस्ट है, ये गाइड को बिठा लो अपने पीछे। और भाई वो गाइड ऐसा था ना, एक निखट नहीं होता कि यहाँ जैसे बड़े सारे टर्न आते हैं और वहाँ कोई बोर्ड वोर्ड नहीं है, और यहाँ जाना है ना, वो बताएगा यहाँ, हम यहाँ चल पड़ते, आगे जाके डेड एंड, यू टर्न मार के आ रहे, फिर यहाँ, ऐसा पाँच छः बार ही हुआ।
हाँ।
फिर उसने आखिरी बताया यहाँ, मैंने बोला अब यहाँ जाऊँगा।
हाँ। <laughs> और वो सही था।
गाइड कह रहा नहीं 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 भाई सही था <laughs> मैं सही था।
वाह चूते
कह रहा गाइड कह रहा यही है भाई सही है। मैं बोला भाई यही जाऊंगा, भले आगे जाए कुछ कुछ हो जाए।
कुछ हो जाए।
फिर वहाँ वो वो, वो सीन पता कब हुआ, जब ये हुआ छठी बारी, पांचवी बारी में उसने क्या किया, रात का अंधेरा, भाई कह रहा यहाँ जाना है। मैंने चलो ठीक है भाई, अब तो अंधेरे में क्या ही नजर आ रहा है। वहां गए, आगे जाके भाई बड़ी बड़ी फेंसिंग लगी हुई, मेरे को ऐसा लग रहा है चाइना का बॉर्डर आ गया। वहां से बाद में चाइना का बॉर्डर भी है, लेकिन वो इंडियन का ही कुछ था। बड़ी बड़ी फेंसिंग, अंदर टेंट टेंट लगे हुए और पूरी लाइटें वाइटें जल रही छोटी छोटी। भाई हॉर्न मार लिए, बाइक की रेसें दे ली, कोई बाहर ही नहीं आया वहां से। मतलब भाई कहाँ ले आया गाइड? कह रहा अभी तो देखना पड़ेगा, आप देखो कहाँ जाना है। मतलब कहाँ जाना भाई, कुछ नजर ही नहीं आ रहा, इतना अंधेरा पहाड़ों में, बाइक की लाइटें भी कितनी काम कर लेंगी। उसके बाद यू टर्न मारा, आगे जाके दो मोड़ मोड़ा, कह रहा यहाँ जाना है, मतलब वहाँ जाऊँगा। और वहाँ गए, आगे जाके गाँव आ गया और गाँव में रात को स्टे करा। मतलब भाई तो ऐसे ऐसे सीन भी होते हैं। उसके बाद मैंने हाथ जोड़ दिया, भाई गाइड ऐसा गाइड तो नहीं चाहिए। और वो था भी और एजेड था
भाई तो गलत ही गाइड का सिस्टम है यार, उसका इंश्योरेंस भी करवाओ, उसे पैसे भी दो, खाना पीना भी करो।
भाई। एक्चुअली क्या है ना, जैसे अभी बाहर से टूरिस्ट आते हैं ताजमहल घूमते हैं, उनकी मेरे ख्याल से चार पाँच हज़ार रुपये की टिकट है, हमारे लिए दो सौ रुपये की है।
हाँ।
तो वो वही वाला सिस्टम है, हम वहाँ पर टूरिस्ट हैं तो हमारे लिए भाई इतने पैसे खर्चने, ये ये करना है।
अच्छा।
वहाँ के लोकल बंदा चलो भैया फ्री, तो वही हिसाब है।
हाँ।
तो उनको भी अपनी कमाई करनी है कि भैया बंदा घूमने आ रहा है और को, वहाँ कोई जाता भी नहीं। ऊपर टेम्पल है मुक्तिनाथ करके, बहुत मशहूर टेम्पल है शिव जी जी का। तो वो टेम्पल के ऊपर फिर मेन रास्ता शुरू होता है। और वो रास्ता ऐसा है भाई कि अपने इंडिया में जो मैं बता रहा हूँ किलाड़ किश्तवाड़, वो भी मेरे को थोड़ा ईजी लगा था उसके सामने। भाई इतने गहरे गहरे खड्डे और कीचड़ भरा हुआ है अंदर। जब बाइक अंदर जाती है ना तब पता लगता है इतना गहरा था ये, हमें लगेगा कीचड़ ही तो है, इतना इतनी गहरी होगी। भाई बाइक का आगे वाला टायर पूरा अंदर से ऐसे घुस के निकलता है जैसे किसी ने खड्डा जान के कर रखा हो।
और बाइक के मेरे बॉक्सर इंजन है, वो इंजन ज़मीन पे लगता था, सोच लो कितना गहरा खड्डा होता था ना।
दुख होता होगा भाई।
दुख तो क्या ही है भाई, फिर अब ऑफ रोड बाइक ली इसीलिए है, उसमें गार्ड ऐसे ऐसे लगे हैं ना कि वो गार्ड ज़मीन पे लगते थे।
टोटल कितनी बाइक है भाई आपके पास?
टोटल भाई मेरे पास छः बाइकें हैं।
अच्छा, और गाड़ी?
हम्म। गाड़ी भाई अ, अपने पास अभी फ़िलहाल दो है। पहले मैंने बी एम भी रखी थी, फिर उसके बाद रेंज रोवर रखी, फिर सब बेच बाच दी, मतलब मोह माया त्याग के बाइक चलाएंगे। अभी तो छोटी छोटी स्विफ्ट रखी हुई है और एक ये जिप्सी।
अभी कह रहे थे ना आपकी एक नई गाड़ी लेने का प्लान है, कौन सी ले रहे हो?
हाँ प्लान है भाई, मैं दो गाड़ियाँ सोच रहा हूँ, या तो डिफेंडर या फिर रैंगलर।
डिफेंडर बहुत इन है आजकल वैसे।
हाँ डिफेंडर बहुत इन चल रही है, लेकिन मेरे को लग रहा है कि जितनी रॉ काम रैंगलर करेगी ना, वो शायद डिफेंडर ना कर पाए।
डिफेंडर भाई लग्जरी में ऑफ रोडिंग वाली गाड़ी है।
हाँ लग्जरी में ऑफ रोडिंग वाली है, लेकिन अपने को आदत है कि भाई पूरी रॉ जैसी चाहिए, उसमें ज़्यादा मज़ा आता है अभी।
अज्जू भाई ने ज़्यादा फेमस कर दिया डिफेंडर है ना
हाँ डिफेंडर लेके तो चक्कर वही है। तो अभी जो बंदा डिफेंडर चला रहा है वो रैंगलर नहीं चला पाएगा, और जो रैंगलर चला रहा है वो जिप्सी नहीं चला पाएगा। अब तुम किसी बंदे को रेंज रोवर चला रहा हो, उसको जिप्सी दे दो ना, वो हाथ जोड़ देगा। आज मैं यही बात कर रहा था अपने व्लॉग में, उसको जिप्सी दे दो ना, आप भी चलाओगे ना, कोई और गाड़ी चला, आप जिप्सी, आप बोला क्यों चला रहा है इसको, लेकिन जो जिप्सी चला रहा है ना वो दूसरी गाड़ी चलाएगा ही नहीं। आप पहाड़ों में चले जाओ, मनाली चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, कसौल, बहुत बंदों के पास जिप्सी है, वहाँ भर के दिखेंगी। और
भाई पहाड़ों में ना उन्हीं गाड़ियों का मजा है, थार हो गई, जिप्सी हो गई।
तो बस यही प्लान है
भाई। ऐसी जगह जाते हो पहाड़ों में इतने कम टेम्परेचर में आप, तो बिना काम के तो काम बनता नहीं होगा।
यार। ऐसा नहीं है, मेरे को आदत है, वही बता रहा हूँ ना कि हाँ
कितनी कितनी लेते हो?
ट्रैवल किट बताओ अपना एक बार, जैसे आप जा रहे हो तो पूरा किट बताओ।
चलते चलते रास्ते में एक घूंट मार लिया, शरीर गर्म हो गया, फिर चलो।
मैं इस काम की बात कर रहा हूँ असल में, असल में
हाँ समझ गया समझ गया। चलते चलते तो भाई रिस्क वाला काम हो जाता है।
चलते चलते नहीं, जहाँ पहुंचे डेस्टिनेशन पे।
हाँ जहाँ पहुँच गए, ऐसा होता है ना कि वहाँ पर जो होम स्टे होते हैं ना, बहुत सही है। तो रूम में हीटर दिया होता है उन्होंने, बेड वाला हीटर होता है ना, वो वाला होता है। हालांकि रात को लाइट चली जाती है, वो कहते हैं नौ बजे सो जाओ, ग्यारह बजे तक लाइट जानी ही जानी है, तो नौ बजे तुम सो जाओ ताकि तुम्हें नींद आ जाए, तुम्हारा कंबल वंबल तुम्हारा गर्म हो जाए। ग्यारह बजे तुम रूम में जाओगे फिर नहीं नींद आएगी। तो एक बार हमारे साथ ऐसा ही हुआ था, ग्यारह बज गए, लाइट चली गई, वहाँ बुखारी होती है, इतनी बड़ी रसोई होती है, जितना ये आपका ड्राइंग रूम है ना, बहुत बड़ा, इतनी बड़ी उनकी रसोई होती है, वहीं बैठ के सारे खाना खाते हैं। तो बुखारी लगी हुई थी बीच में लोहे की, तो लोहा होता है स्टील पता नहीं क्या, उसमें कोयला डाला होता उन्होंने, और वो पूरा रूम गर्म कर रहा होता। तो हमने उससे रिक्वेस्ट करी कि भैया हमें रसोई में ही सुला दे। कह रहा रसोई में कैसे सुला दूँ आपको, नौ बजे का कह रहा हूँ, ये है वो है। और वहाँ कोयला, ये पेड़ वेड़ जो भी उसके अंदर जलाते हैं, बहुत महंगा मिलता है, मिलता ही नहीं इजीली, क्योंकि है ही नहीं ना वहाँ वो चीज़ें, सारी नीचे सप्लाई होके आती है। तो वो ये भी कहते हैं कि दो या तीन बारी डालेंगे, इतने में ही आपको करना है। तो ठीक है, हमने बोला एक एक्स्ट्रा चार्ज ले लो, एक बार ये और डाल दो, हम रात को यहीं सो जाएंगे। बड़ी रिक्वेस्ट करके उन्होंने बोला चलो ठीक है सो जाओ। तो ये सारी चीज़ होती है, नीड नहीं पड़ती, और गाड़ी में हीटर होता ही है, और तब भी नीड पड़े तो भाई रम वहाँ पर आम चीज़ है, मतलब वैसे ठेके वेके नहीं होते इन-, इतनी हाइट पे, लेकिन घर में उनके पास रम होती है, तो उनको बोल दो ना, वो पैसे वैसे भी नहीं लेते। हाँ कि भैया ठंड लग रही है, अच्छा लो भाई, हाँ वो कहते हैं लो दो गुट, आ, वो कह रहे हैं एक्स्ट्रा कोयला डलवाओगे तो पैसे लूंगा, दा, हाँ, दारू भी नहीं है, साथ साथ बैठूंगा, दोस्ती आ रही है, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ, इन चीज़ों में पैसा नहीं है, पैसे लेंगे ये दोगे तो तो दोस्ती आ रही है।
उसके बाद फिर जब दो तीन पैक तुमने उनके पी लिया ना, फिर पकौड़े भी आएंगे फ्री में। <laughs> तो कहते खाओ, अरे पकौड़े वाला छोटू, ये वाला वो वाला, फिर कोई फिर आ, फिर महफिल बैठ गई ना, फिर तो दोस्ती यारी हो गई ना।
फिर महफिल बैठ चालू हो जाती है।
वो कहते हैं ना दारू दारू वाला दोस्त तगड़ा कि हाँ भैया आप तो अपना दोस्त है, लाओ भाई इसके लिए चिकन के पकौड़े लगा, और क्या खाएगा तू वो बता।
और मैं भाई पूछ रहा था कि बहुत से लोग आपको देख के इंस्पायर होकर ट्रैवल प्लान करते हैं अपना, तो कुछ किट या कुछ ज़रूरी चीज़ें अगर हो जो आप रखते ही रखते हो अपने साथ या अपने एक्सपीरियंस से, तो कुछ बताओ।
तो किट में क्या सीन है ना, देखो अपने पास अगर आप बाइक पे ट्रैवल कर रहे हो ना, तो आपके पास पंचर किट और ये टायर इन्फ्लेटर, हवा डालने वाला, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो बंदे लेके ही नहीं जाते। अभी क्या होता है, कितनी बारी हम लखनऊ एक्सप्रेसवे से निकल रहे होते हैं ना, कितने बाइकर वहाँ खड़े होते हैं कि भैया टायर पंचर हो गया, क्या करें। पहले तो मैं ये कहता हूँ अगर बाइक पे जा रहे हो कोशिश करो ट्यूबलेस टायर हो, अगर ट्यूबलेस नहीं है तो आपको पंचर लगाना आना चाहिए कि आपने वहीं पर टायर खोला, आप उसकी, अ, अंदर, अ, क्या कहते हैं तो ट्यूब निकाल के पंचर लगा पाओ। लेकिन ऐसा नहीं कि आपको कुछ भी नहीं आता और आप बाइक लेके निकल गए। तो प्रॉपर ट्रेनिंग जरूरी है, प्रॉपर किट आपके पास होनी चाहिए। बाइक पे जा रहे हो, राइडिंग जैकेट, राइडिंग पैंट। मेरा एक्सीडेंट हुआ, मैंने राइडिंग पैंट, राइडिंग जैकेट पहनी हुई थी, तब मैं इतना सेफ था। सोचो अगर वो ना होती तो फिर खरोच वरोच बहुत ज़्यादा होती।
अच्छा भाई, आप <clears throat> आपने दो हफ्ते पहले वीडियो पोस्ट की थी आपके Divorce को लेके, तो मैं चाहता हूँ उस बारे में भी आप थोड़ा बताएं और चीज़ें क्लियर करें ऑडियंस को अच्छे से और हमारे Podcast पे।
देखो Divorce, अ, एक्चुअली क्या होता है ना, ज़रूरी नहीं है कि आप किसी के साथ हैं तो आपकी हमेशा बने ही, ठीक है। तो होता क्या है ना, जैसे बचपन से आप स्कूल पढ़ते हो, ठीक है। अभी मेरे को बड़े सारे ऐसे भी कमेंट आते हैं कि भाई इसके साथ पहले ये दोस्त भी दिखता था, अभी वो नहीं दिखता, अभी उसको छोड़ दिया, उससे मतलब हो गया, उसको छोड़ दिया, अभी उसको छोड़ दिया, अभी इसके साथ घूम रहा है। तो पहले मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, आपके भी बचपन के दोस्त होंगे स्कूल के, तो क्या वो सारे अभी आपके साथ हैं, सबके सब?
भाई वैसे तो हम तीनों ही हैं जो साथ रहे हैं,
तीनों ही है, सारे नहीं है भाई, बहुत सारे हैं जिनसे नहीं होती बात, टच में नहीं है,
नहीं हो पाता है, हाँ मतलब नहीं हो पाता।
मतलब सबसे आप टच में नहीं रह सकते।
सबसे नहीं रह सकते।
और ऐसा नहीं कि आप जब तक किसी बंदे, अब आप तीनों साथ में हो, साथ में रह रहे हो और आपको तब पता लगा ना कि आप कंफर्टेबल जोन में हो, तभी साथ चल रहे हो आगे। तो जब तक आप किसी के साथ रहोगे नहीं, जैसे कोई नया दोस्त बना यूट्यूब के थ्रू ही बना कि मैं कहीं गया और वो दोस्त बना, बातचीत हुई, वो मेरी वीडियोस में आ रहा है, दो तीन महीने बातचीत हुई, और जब तक दो तीन महीने बातचीत होगी, आप उसके ट्रैवल करोगे, आपको तब समझ में आएगा कि हाँ आपकी वो कंफर्टेबल वाला जोन है, आप ट्रैवल उसी इंसान के साथ कर सकते हो जिसके साथ आपका जोन मैच करे, ठीक है ना। आप ट्रैवल ऐसे बंदे के साथ ले जाओ कि मैं बोलूँ यहाँ रुकना, वो बोले वहाँ रुकना है, मैं बोलूँ ये खाना, वो बोले वहाँ खाना है, आप बोले भैया क्यों ही आ गया। और हमारा ट्रैवल ऐसा होना चाहिए क्योंकि हमें वीडियो बनानी है, अगर हमारे मत्थे में चलता रहेगा ना भाई किसको लेके आ गए, वीडियो नहीं बनेगी, समझ गए। तो ऐसे बहुत सारे होते हैं कि हाँ भाई बंदे मिलते हैं चले जाते हैं। और ये मेरी लाइफ में नहीं, ये मैं सबको बताना चाहता हूँ कि सबकी लाइफ में ऐसा होता है। लोगों को मेरी लाइफ दिख रही है कि हाँ भाई इसका ये दोस्त आया, अभी ये नज़र आना बंद हो गया, लेकिन आप लोग मेरे को छोड़ के सिर्फ अपने बारे में सोचो कि सबकी लाइफ में कोई ना कोई आता है और ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा साथ ही हो। भाई बंदे आते हैं जाते हैं, आप वहीं रह जाते हैं, ठीक है ना। तो ऐसा ही था। बाकी Divorce का सीन ये था कि ऐसा नहीं कि लोग मेरे को कहते हैं कि भाई आपका इतने टाइम से चक्कर चल रहा था पहले, तो आपको तब समझ में नहीं आया कि आप कंपैटिबल नहीं है एक दूसरे के लिए, ऐसा वैसा। तो उसमें भी यही सीन होता है कि जब तक आप रहते नहीं हैं साथ में, क्योंकि आपकी भी कोई गर्लफ्रेंड होगी या आपकी किसी की भी, तो आप उनसे मिलने जाते होंगे तो आप कितनी देर के लिए मिलते होंगे, मुश्किल से पंद्रह मिनट, दो घंटे, तीन घंटे, उसके बाद आप अपने घर, वो अपने घर। तो तब तक वो चीज़ें कुछ नहीं पता लगती कंपैटिबल है कि नहीं है, जब तक आप साथ में रहते नहीं हैं। तो हम रहे और अच्छा भी था, ऐसा नहीं है मैं बुरा बोलूँगा, अच्छा भी था सब रहे, हमने ट्रैवल भी करा, लेकिन वो सेट बैठ नहीं रहा था, ठीक है। तो म्यूचुअली हमने डिसाइड करा। अभी मेरे को बड़े सारे बंदे बोलते हैं कि भाई इसने उस दोस्त को भी छोड़ दिया, अपनी बीवी को भी छोड़ दिया, ऐसा कर दिया वैसा कर दिया। तो भाई हर किसी की लाइफ में होता है, कभी कभार चीज़ें सही होती हैं और बहुत बारी अगर हम सौ चीज़ें करते हैं ना, उसमें से नब्बे तो गलत ही होती हैं, दस सही होती हैं जो आगे तक जाती हैं। तो होता है ना, तो बहुत सारे मेरे को इसको छोड़ दिया उसको छोड़ दिया, तो भाई मैंने नहीं छोड़ दिया, चीज़ें नहीं सेट बैठ रही थी। तो लाइफ किसी की भी नहीं रुकती, ना मेरी रुकेगी ना किसी की रुकेगी, लाइफ तो किसी की नहीं चलती रहेगी। तो जिसको जाना था अब वो डिसीज़न ही ऐसा था कि लेना पड़ा, ठीक है। हमें समझ में आया कि हाँ भैया नहीं सेट बैठ रहा, तो हमने म्यूचुअली डिसीज़न लिया कि हाँ ठीक है भाई अभी नहीं सेट बैठ रहा तो पूरी लाइफ ऐसे चलने से बढ़िया तो अलग ही हो जाते हैं।
और भाई कितना टाइम हुआ था शादी को?
शादी को हमारे भाई डेढ़ दो साल हुए थे, हम्म, डेढ़ दो साल हुए थे और हमने काफ़ी ट्रैवल भी किया था, बहुत सारी वीडियोस भी बनाई थी साथ में। तो कह सकते हैं अच्छा भी चल रहा था, लेकिन वो ट्रैवल में सही नहीं बैठ रहा था, मतलब मज़ा सा नहीं आ रहा था। तो उसके बाद फिर ठीक है, एक चीज़ का कभी कभार होता है ना, देखो ऊपर वाले ने लिखा होता है, हमारे हाथ में नहीं होता। कभी कभार आप कोई चीज़ें नहीं भी चाहते कि हाँ ये ना हो, ले आपको समझ ही नहीं आ रहा होता उस टाइम पे कि भाई ये चीज़ करना चाहिए नहीं करना चाहिए। और हम लोगों के लिए आज के टाइम पे क्या है ना, जैसे हमारे घर वाले हैं, उनके लिए ये नाम Divorce जहाँ जुड़ जाता है ना, बहुत बड़ी चीज़ होती है कि भाई हमारे बच्चे का Divorce हो गया। लेकिन जो चीज़ को हम पूरी लाइफ लेके चलते रहेंगे, परेशान रहेंगे, उससे बढ़िया तो फिर अलग होना बेटर है कि हाँ आप ये हो जाओ। लेकिन हम घर वालों को नहीं समझा सकते। हम आज की जनरेशन है, हम समझ लेते हैं कि हाँ भैया हमारे लिए ये ज़रूरी है, तो हम ये, चाहे वो तगड़ा स्टेप हो, चाहे वो ऐसा स्टेप हो कि लेने से खलबली मच जाएगी, लेकिन हमें पता है कि हाँ भाई लेना है तो लेना है। लेकिन घर वाले नहीं समझते, घर वाले कहते हैं नहीं भाई ये चीज़ गलत है, और ठीक है गलत भी है उनकी नज़र में,
घर वाले तो ये कहते हैं थोड़ा और सोच लो और टाइम ले लो, बैठ जाओ एक बारी लास्ट बारी और बात कर लो।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, हाँ यही,
उनके लिए होता है कि लास्ट रिजॉर्ट है भाई ये।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि क्या होता है ना भाई, देखो सबके घर में अब ऐसा नहीं मेरे घर वाले मेरे बारे में सोचते हैं, मेरी भी बहन है, ठीक है, वो कहते हैं कल को तेरी भी बहन है, ठीक है, अभी फिर उसकी भी शादी होनी है, तो कोई देखेगा तेरी वीडियो, दुनिया देखती है। अब ऐसा तो है नहीं, क्योंकि एक नॉर्मल इंसान और हमारे में ना बहुत फ़र्क होता है, ठीक है। अभी कोई भी है, कोई भी भाई लोग है, कैमरे के पीछे कोई भाई बैठा है, सपोज ये वीडियो में नज़र नहीं आता, ये नॉर्मल इंसान है, ठीक है, इसके साथ कुछ भी हो रहा है, ठीक है, मैं ये नहीं कहूँगा कि उसके साथ हो, कुछ भी हो रहा है, बाय चांस कोई एक्सीडेंट हो जाए या कुछ Divorce हो जाए, तो किसी को नहीं पता, इसको पता है, इसकी फैमिली को पता है, आस पड़ोस में एक दो घर है उसको पता है, लेकिन हमारे साथ कोई चीज़ होती है तो वो पूरी दुनिया को पता है कि भाई इसके साथ ये चीज़ हुई है, और वो चीज़ बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है।
हाँ। सही बात। हाँ।
इफेक्ट क्या, अब इस भाई से कोई भी भाई एक्स वाई जेड कोई भी ले लो, उससे कौन पूछेगा, फैमिली के बंदे फ़ोन कर, मासी ने पूछ लिया, चाची ने पूछ लिया, एक दो पड़ोसी पूछ लेंगे। अब मेरा ऐसा है, पापा की वहाँ करियाने की दुकान, तो हर कोई आके आके हाँ भैया क्या हो गया बेटे के साथ, हाँ भाई क्या हो गया बेटे के साथ, मेरे को कमेंट करते हैं।
हाँ। हर कोई आके वो
कमेंट क्या, जब मेल डालने लग जाते हैं तब समझते हो कि भाई बड़ा सीरियस मैटर हो गया कि बंदों ने लंबी लंबी मेल लिखनी शुरू कर दी कि भैया ऐसा हो गया वैसा हो गया, फिर हमारे पे दुनिया भर की वीडियो, और उनको किसी को सच्चाई पता नहीं होती। और मैंने अपनी वीडियो में बताया कि भाई जो हुआ म्यूचुअली हुआ, और ना मुझे परेशान करो ना उनको परेशान करो, किसी को मत करो, ठीक है। अभी हम अपनी अपनी लाइफ में सेटल हैं, खुश है, चल रही है, लेकिन लोग अभी भी कि भाई इसने इसको धोखा दे दिया, इसने इसको, भाई धोखा वाली कोई चीज़ ही नहीं होती, किसी के साथ नहीं बन रही, कोई दोस्त आपके लाइफ में आया उसके साथ नहीं बन रही, तो धीरे धीरे बातचीत कम हो जाती है। ऐसा नहीं बंद ही हो गई कि हाँ फ़ोन पे हो रही, हाँ भाई कैसा है, हाँ भाई बढ़िया, लेकिन हम उसके साथ ट्रैवल नहीं कर पाते, मिल नहीं पाते, क्योंकि लाइफ में और भी चीज़ें होती है ना देखने के लिए।
सही
अब यही थोड़ी कि वो दोस्त छोड़ दिया उसी के साथ रोज़ जाके वीडियो बनाओ, भाई और भी तो चीज़ें हैं करने के लिए, लेकिन लोगों को नहीं समझ में आती।
सही बात है। हाँ।
वो ऐसा भी है ना, वो फैमिली की तरह देखते हैं, तो उनको पता है कि भाई ये बंदा वीडियो में दिख रहा था अभी गायब है, लेकिन ये देखो ना भाई तुम्हारी लाइफ में भी कितने बंदे थे तुम्हारे साथ, अभी वो भी गायब है।
हाँ।
अब मैं एक एक से क्वेश्चन तो पूछ नहीं सकता घर जाके, लेकिन उनके पास वो जरिया है मेरे से पूछने का, वो पूछते रहते हैं मेरे पे वीडियो, भाई ये बंदा गायब हो गया, ये गायब हो गया, ये।
हाँ।
मैं कहता हूँ चलो ठीक है, मैं चिल मोड पे रहता हूँ जब तक मुझे लगता नहीं ना भाई अब तो बहुत ज़्यादा हो गया, फिर उसके बाद मैं वीडियो में जवाब देता हूँ, और वो भी सिंपल था कि भाई ऐसा ऐसा हो गया और ऐसा ऐसा है, बस इतना ही।
सही बात है भाई, ये तो बड़ी अच्छी अप्रोच है आपकी।
आ, क्योंकि भाई भसड़, जितनी ज़्यादा भसड़ लोगे ना, सामने से कोई बंदा तुम्हारे पे वीडियो, तुम उस पर बनाओगे, उस पर बनाओगे, उस पर कंट्रोवर्सी में फ़ायदा तो बहुत होता है कि हाँ भैया व्यूज़ आ रहे हैं, पैसे कमा रहे हो, लेकिन जो मेंटली घाटा होता है ना वो किसी को नहीं दिखता।
सही बात।
कंट्रोवर्सी तुमने कर दी, लेकिन बैठ के दिमाग में घर में यही चल रहा है कि भाई क्या हो गया, अब मैं इसका जवाब ये दूंगा तो आगे से वो जवाब देगा, ये देगा, वो देगा। हालांकि फ़ायदा हो रहा है, लोग देख रहे हैं भर भर के, हाँ कंट्रोवर्सी, उनको मज़ा भी उसी में आता है कि उनको फ़ायदा हो रहा है, व्यूज़ भी बढ़िया आ रहे हैं भाई, एक मिलियन से दो मिलियन हो गए, तीन मिलियन, लेकिन दिमाग में जो मेंटल स्ट्रेस होता है ना वो सबसे खतरनाक होता है।
और कोई नहीं, शरीर का जो होगा ना बीमारी बीमारी दवाई खा के ठीक हो जाएगी, मेंटल स्ट्रेस दिमाग को शांत रखना और बहुत ज़रूरी, हम जैसे के लिए तो बहुत ही ज़्यादा है। रोज़ वीडियो बनानी है भाई, दिमाग में स्ट्रेस लेके बनेगी नहीं, मन ही नहीं करेगा। अब मेरे दिमाग में कोई चीज़, किसी चीज़ को स्ट्रेस होगा, आप बुलाते रहोगे भाई आ जाओ यहाँ वीडियो बनाते हैं, बोले जाऊँ ना जाऊँ भाई, वहाँ जाके कोई ऐसा सवाल ना पूछ ले, और अभी लाइफ में वैसे ही भसड़ चल रही है, अब क्या ही करूँगा जाके, तो वो बंदा हर चीज़ को टालता रहता है। अब मानो कि मेरे को एक नेटफ्लिक्स की सीरीज़ का भी ऑफ़र आया था, तो आज से तीन साल पहले की बात है, मैं कर नहीं पाया था, कुछ लाइफ में भसड़ चल रही थी तो उस वजह से मैंने करी नहीं थी, और ना मैंने अपनी वीडियो में वीडियो में भी नहीं होता।
अच्छा।
इवन मेरे पास मेल वेल सब कुछ है, कल को कोई बोले कि भाई प्रूफ दिखाओ तो मेरे पास प्रूफ है। तो सीरीज़ का ऑफर आया था और वो मैं अभी मेरे को दुख होता है कि उस टाइम पे मेरे को वो कर लेना चाहिए था, क्योंकि भसड़ बहुत थी। मैंने भसड़ों से निकल के ना ये सीखा कि कुछ भी चल रहा हो ना, अपनी लाइफ को स्मूथ चलने दो, वो चीज़ें तो चलती रहेंगी। अब वो चीज़ें जो चल रही थी वो तो चल ही रही थी, मैंने एक अपने लिए एक दरवाज़ा बंद कर दिया, ठीक है ना। आज क्या पता मैंने वो सीरीज़ करी होती, अभी मैं हो सकता है तीन चार सीरीज़ में और होता, ठीक है ना, किसी बॉलीवुड एक्टर के साथ ही काम कर रहा होता, ठीक है। तो वो मैंने खुद ही अपने लिए वो दरवाज़ा बंद कर दिया टेंशन की वजह से। तो मैंने ये सीखा कि भाई कुछ भी चल रहा हो ना, अब जैसे मेरे पैर पे चोट लगी हुई थी, उसके बाद ही मैंने नेपाल में हॉस्पिटल बैठ के वीडियो बनाई कि भाई ये लाइफ का पार्ट है। उस टाइम इतनी टेंशन में था भाई कि केस का चक्कर और पैसे बहुत लग रहे थे, ठीक है, हॉस्पिटल का खर्चा, कोर्ट, ये वो, जज वज, बहुत सारे खर्चे थे। तब भी फिर मैंने वीडियो बनाई कि मतलब ये चीज़ तो चलती रहेंगी, दिमाग को चिल रख के अपना कंटेंट मत रोक,
भाई ये क्रिएटर के लिए ग्रो करना ही है, आपने सीखा, ये बहुत एक बढ़िया चीज़ है जो आप बता रहे हो, फिर से ना हो जाए।
कि जो गलती पहले हुई फिर से दोबारा ना हो कि मैं बैठ जाऊं ऐसे। हालांकि मेरे दिमाग में यह है कि यूट्यूब छोड़ देता हूँ, लेकिन वो छोड़ने वाला सीन था, लेकिन जब तक मेरे दिमाग में नहीं था, मैं वीडियो बना रहा था, हालांकि चोट लगी हुई है तब भी मैं अपनी फीजो दिखा रहा हूँ, मेरे को दर्द हो रहा है, जो हो रहा है, टांके निकाल के वो दूसरे डाल रहे हैं, मतलब निकाल रहे हैं, वो भी उसकी भी वीडियो बना रहा हूँ कि किसी को फ़ोन दे तू बना, भले मैं रोऊँ चीखूँ, जो है नेचुरल वो दिखाएंगे। तो मैंने छोड़ा नहीं, मैंने ये चीज़ सीखी धीरे धीरे, और वो एक्सपीरियंस से ही आती है।
ये तो भाई बहुत सही चीज़ है, आपने कंटिन्यू रखी।
हाँ, उसको नहीं रोका भाई मैंने।
सही है भाई, मज़ा आ गया आपके साथ बात करके आज, बहुत कुछ सीखा भाई हमने आपसे।
बहुत बढ़िया भाई।
अरे ये तो प्यार है भाई।
<laughs>
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा शुभम भाई आज बोल नहीं पा रहे हैं और <laughs> इनकी आवाज़ जा चुकी।
शुभम भाई ने रात को लगता है कुछ किया है, हम्म, पार्टी शार्टी।
भाई शुभम भाई ने नहीं किया इसलिए गला खराब है, कर लेते तो बच जाते।
अरे भाई हाँ सही बात है, इन्होंने दवाई नहीं पी
कीटाणु मर जाते ना।
<laughs> हाँ, दवाई रह गई इनकी।
एक्चुअली। हाँ <laughs>
तो चलो भाई मैं अपनी जनता से कहना चाहता हूँ कि अगर आप लोग को मज़ा आए इस Podcast में तो लाइक कमेंट शेयर कर दो और प्रभजोत भाई को भी प्यार दिखाओ उनके चैनल पे जाके, इनके इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और बाकी नए नए एपिसोड्स आपके लिए आते रहेंगे। Till then bye bye, see you. Jatt Prabhjot भाई कुछ कहना चाहते हैं?
भाई आ, बस मेहनत करते रहो, भाई लोग भी बहुत मेहनत कर रहे हैं। और ये सेटअप जो इन्होंने बिछा रखा है ना, पता नहीं कभी दिखाया कैमरे में, अच्छा अपने उस चैनल पे दिखाते होगे ना भाई, बहुत बढ़िया बिछा रखा है।
ब्लॉग में, ब्लॉग में।
और सच में पहली बार मिला मैं भाइयों से और बहुत बढ़िया, मतलब वो अपने वाला फील नहीं होता, हर बंदे के साथ नहीं आता वो, ठीक है ना।
हाँ।
कई बार आप किसी से मिलने जाते हो, अनजान वाले फील में बह के निकल जाते हो वापसी, हाँ भैया, और वापसी जाते टाइम लगता है क्यों ही आ गया था। तो यहाँ ये वाला फील नहीं आने वाला। बहुत बढ़िया लगा भाइयों के साथ। चलो bye bye, take care, have a nice day. अगली वीडियो में मिलेंगे इनकी। <laughs>
Bye bye.
चलो जी बाय।